गान माटे हुँ मंचासिन महानुबावों ने तदा तमाम उपस्तित जन मेदनी ने पुदाना स्थाने उबाथई ने आपड़े समूमा माँ बार्दीनों वंदे मातरमनों गान करी सू वंदे मातरम वंदे मातरम सुझला सुफला मलयजशीतला शश्यशामला मातरम वंदे मातरम सुप्रजोसना पुलकित यामिनी खुलकुशुमित दुमदल शोबिनी शुहासिनी सुमदूरबाशिनी सुखदाम वरदाम मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम बोलो बारत माता की बेहाथ हुझा करीने बोलो बारत माता की वंदे मातरम वंदे मातरम आजना आ कारेक्रम मा डेश बक्तीनो रंगारंग कारेक्रम छे त्यारे आपणी बच्चे पूर्व सैनीक आदेश बन्मोंजी सर्मा जी तथात्री यंदी भाई गांधी पन उपस्ती छे त्यारे त्यमनू पन बाव सबर स्वागत छे आजना आ देश बक्ती कारेक्रम जमने योजियो छे त्ये अर हम में इस प्रजानी वच्चे रहता प्रजाना प्रस्णों ने वाचा आपता पस्चिम विदान सबाना लोग प्रिय विदायक मानिय स्री पूर्णेज भाई मोधी ने विननती करू छो आओ मंचासिन महानुबाओं ने तथा जन मतने ने सब्दो थी आप स्वागत करो मनिय स्री पूर्णेज भाई मोधी भारत माता की जरा जोड़दा रवाज काड़ो भाई स्वातंत्रवीर विदायक सावरकरजी की 135 भी जन्वजेनती पर एक साम भारत माता के नाम का जो कारेक्रम है इसलिए मैं आप से सबसे विननती करता हूँ कि आप सब भारत माता की जेका नारा उलननी से बददे आप सब करेंगे बोलो भारत माता के एक सो सरसर सुरत बस्से विदान सबा आयो जी हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री आदरेशी नरेंद्रभाई मोधी के रिटनुत्वों में वाजपा की केंदर सरकार के चार साल के सुसासन एवां विर्शावरकरजी की जन्मजेंदी इन दोनों कार्यक्रम को प्रधान सबा में आयो जीन करने के लिए हमारे सभी पस्सी विदान सभा के कारिकत्ता मित्रों परम पुझ्य स्वामी अमरिशानन जी परम पुझ्य सितरामदास जी परम पुझ्य लक्ष्मण योती जी भार्तिय जन्ता पार्टी गुझ्यात प्रदेश के महा सची वादर्णिया भरस्षी भाई हमारे सांसर सुरत के स्रीमती दर्स्ता बें जर्दोस सुरत महानगर के सभी विधायक यहाँ मंचपर उपस्ति सुरत महानगर पालिका के सब पनाली कारी गड़ भाजपा सुरत महानगर के सभी पनाली कारी पस्ति विदान सभा के हमारे सभी नगर सेवाग वोड प्रमुप वोड के महामंत्री और उपस्तित सभी भाजपा के आगेवान बाईयों और बेनों 26 मैं 2014 में आजणिय प्रदान मंत्री जी ने दिल्ली में सपत ले थी और 26 में 2018 चार साल का सूसासन जब बात होती है तो कॉंग्रेस आरोप लगाती है कि प्रदान मंत्री विदेश में गुम रहे हैं मैं कहना चाहूंगा कि प्रदान मंत्री विदेश में जाते हैं तो हिंदुस्तान में जो चीज की कमी है और टेक्नोलोजी लाने के लिए जा रहे हैं प्रजान मंत्री अगर विजेश जाते हैं तो हिंदुस्तान को मजबूती देने के लिए आने वाले दिन में हिंदुस्तान महा सत्ता बने इसके लिए जाते हैं कॉंग्रेस आरोप लगाती है कि चार साल में कोई काम नहीं हुआ मैं इस विजेश पे ज़्यादा बोलना नहीं चाहूंगा क्यूंकि हमारे आदरनिया गुजराद भाजपा के महा सचे हूँ मंसुख भाई मंडविया जी और हमारे केंद्र के मिनिस्टर मंसुख भाई ये आपके सामने ये पूरा विशाई चार साल का लेखा जोका रखेंगे लेकिन मैं एची जवस्या कहना चाहूंगा कि 2004 में देश बक्त की सरकार अटल भी आरी बाजपाई जी की सरकार थी कम नसीब वो सरकार 2004 में वापस नहीं आई लेकिन जो भी सरकार आई वो सरकार उनका मिनिस्टर उन्होंने हमारे सावर जी करगी का अपान किया मनिसंकर रहियर जी ने कोग्रेश की सरकार में इस पुरे विश्व के अंदर सब्चे बड़ा क्रांती कारी स्वात अंत्रवीर विनायक दापोजर सावर कर जी उनका जो समारक था उनके साथ में स्पारक में मदलार धिंगरा उनके साथ स्पारक में नेताजी सुबाश संद्र भोस उनके साथ स्पारक में और भी महादु वाओ जो इस देश पे सहीद हुए उन सबकास बारक को आंदोबान की सेल्यूलर जेल में से हटाने का काम किया वो हमने चेलेज शुकार किया और हमने यहाँ विदियापुन स्कॉल पालनपूर जकार तागा के पास जो के इत्यासिक स्थन है इत्यासिक इसलिए है के 1940 में जब हिंदूस्तान में हिंदू और मुष्णी वेक्ता की बात की बात हुई थी तो नेताजी सुबाश शंद्रबोश जिन्दा के पास कहे थे उनको मिलने के लिए तो जिन्दा ने उसको मना कर दिया कि मैं आपको नहीं मिल सकता उन्होंने बताया कि मैं आप जिन्ना ने बताया कि आप कॉंग्रेस की ओर से आये हैं मैं आपको भागचित नहीं करना चाहता हूँ तब सुभाश जन्रमोश ने पत्र लिखा इसी पॉलिटिकल पार्टी के अध्यक्स होने के नाथ मैं आपको मिल सकता हूँ तब जिन्ना ने कहा कि मैं आपको नहीं मिल सकता हूँ यदि कोई हिंदूस्तान में हिंदू नेता है वो विदायक दामुदर्श सावर कर है इसलिए मैं सावर करकर के सिवा आपको हिंदू होने के लिए भी आपको नहीं मिल सकता उसी सड नेता जी सुबाशंद्र बोस तुरंट चले गए मुंबई में सावरकर जी को मिलने के लिए 1940 की गट्टा है सुबाशंद्र बोस को मिले सुबाशंद्र और सावरकर जी का मिलन हुआ सावरकर जी ने बताया कि यहाँ अंदोलन करने से कुछ नहीं होने वाला है आपकी जरूरत हमारी आजाद हिंद फोज जो राज बिहारी मोज के देत्रुत्वों में जापान, इटली और वही पुरा प्रदेश में वहाँ एकत्रित किया गया है आप आजाद हिंद फोज का देत्रुत्वा करो और सावरकरजी ने पुरा प्लान बताया उस प्लान के मताबिद कलकटा से लेके लाहोर से लेके, अफ़क clipsstans से लेके वहाँ तक जहाँ आजाद हिंद फोज वहाँ जाके जरूमनी में रास बिहारी बोस्ट को नेता जी सुबाश चंद्र बोस्ट मिले तो ये दोनों का जो मिलन है ये मिलन एक तरफ एलपी समानी रोड से जो रोड आगे निकलता है जकात ताके के पास वो सुबाश चंद्र बोस्ट रोड है और एक रोड जो है वो विर्शावर का रोड है उनक में 2008 में जब हिंदुस्तान 150 में सौतंत्र संग्राम की सालगेरी मना रहा था तब हमने वहाँ उस बारक का प्रस्तापित किया फिर अभी मणी संकर रहियर वहाँ पस पाकिस्तान गए वहाँ जाके आई लओं पाकिस्तान की बात कर रहे मैंने इस से बड़ा कोई देश दोई रहे नहीं है देश की बातों वहां पाकिस्तान में जाके करता है और यह बताता है कि सावर करके जिनका हिंदुत हुआ है वो हिंदुत हो के बज़ा से इस देश के आजानी में इस देश में बटवारे हुए ऐसे वेवनिया राक से उन्होंने पाकिस्तान की भूमी से किया ये कॉंग्रेस का चाल चली तरह है क्या आप इस देश के महान करांदिकारी ना देश के पुरे विश्व के महान करांदिकारी उसका अपन्द कर रहे हुआ पकिस्तान जाके ऐसी कॉंग्रेस को और आज इस लाज साल पिछले साल में तो रहुली ने बताया संसत में कि आपका है सावर कर मैं कहना चाहता हूँ कॉंग्रेस बार बार अरोप लगाती है कि हिंडुस्तान के आजानी में स्वातंत्र संग्राम में आपका क्या योग्दान है तो हमारा ये योग्दान है कि जाफे कर बंदू हमारे थे कुदिराम बोज हमारे थे जंगर सेकर आजान हमारे थे अस्पागुला कुल वो हमारे थे हमारे बगस्षी राजगुरु सुक्डेव नेताजी सुभास्चत्र बोस विर्सावरकर ये हमारे लोग क्रांतिकारी हिंदुस्तान के आजादी के लिए इस देश पे बलीदान किया है ऐसे लोग है और आप ये बताते है कि आप लोगों का योगदान क्या है अरे आप लोगों ने 1921 में जब खिलाफत के आदोलन के सामने घुट्टे टेक दिये उसी दिन से इस देश पे मुस्लिम कुष्टी करण कॉंग्रेस ने अपनाई उसी दिन हमारे सभी लोग यहाँ तस्वीर है हमारे डॉक्टर साहिब के कि सवराव लड़ी राम हेडगेवार जी की उन्होंने कॉंग्रेस छोड़ दिया क्योंके उक्रांतिकारी थे इस देश पे जो भी क्रांतिकारी थे उन सभी ने कॉंग्रेस छोड़ दी थे आजानी के लिए इस देश पे मर बिटेते और आप लोग बताते हैं कोंगरेश वाले कि इस देश के आपका क्या युगतार है इसलिए दोस्तों पिछले एक साल से सावरकर जी केंद्र में रहे हैं और हमारे प्रदान मंद्री जी आप तस्वीरे देख रहे हो इजराहिल, अमेरिका, जापान, उस्टेलिया, ब्रिटान आओ प्रमुक्सरी का अर्दिक स्वागत है तो ये जो बज़ा है इसके लिए हम सब को जागरुद होना पड़ेगा कॉंग्रेस के जो मरी संकर एयर है उसको करारा जवाब देना चाहिए हर भाज़बा का कार्य करता हमारे अधर ये प्रदान मंद्री जी ने देश पे चार साल का सुसासन कायम किया है अगली बार भी हम ही चुनाव जीत के आने वाले है इस देश को महासत्ता बनाने के लिए भारतिये जन्ता पार्टी एक मात्र देश पक्तब पार्टी है देश की अगर मिट्टे वाली पार्टी है तो उनको आप ये चार साल का लेखा जुखा हमारे आगे वान और भी बताएंगे हमारे मनसुख भाई बताएंगे और सावरकर की ये बारे में हम से ज़्यादा हमारा डॉक्टर हरींद्र सीवास्तव जी जो दिल्ली विश्वा निट्या लेक के प्रोफेसर है चालिस साल से सावरकर जी पर रिसर्च का काम कर रहे पूरे विश्व में सावरकर जी जहाँ जहाँ गए है वहाँ वहाँ गए उस समय पे संसोदन किया चाहे इंडिया उस हो चाहे जीनिवा हो चाहे सेलिलर जोल हो साहे रत्तागिरी हो चाहे भगूर गाम हो चाहे नासिक हो चाहे पुना हो जहां भी जहां जहां सावरकर जी गए वहां खुच जाके 40 साल उन्होंने अपना जीवन का मुल्या सावरकर जी के जीवन के पीछे उन्होंने पल-पल बिताया है ऐसे हमारा हरीन रसी वास्तव जी का सावरकर की बारे में और सुनेगे आज मुझे इतना बताना है कि हमारे आदर्णिय प्रधान मंत्री जी का चार साथ का सासन उनकी जो उपनवत जई है संकल्चे जो सित्ती है वो प्रत्यक कार्य करता हर चोराय पे वो बात रखे इसी अपेक्सा के साथ आज हमारे सभी आगे वान आये है अध्यक्स्री दितीन भाई बजिया वाला भी इदर उपस्तिते सभी महनुबाव मंच पे बैठे हुए और सामने बैठे हुए सभी का में हार्दिक स्वागत करता हूँ वन्ने मात्रम भारत माता की जए तांक्यू तांक्यू बोनेश भाई बहुत ब्यारी बात की शाथिक आपकर सब का स्वागत भी किया और आगे के जो कारेक्रम है उसके उन्होंने जानकारी भी दी आज ना कारेक्रम मा अपने आसिर वचन माटे माहनसी परमपुचिय बटूकिरी महाराज पन उपस्ती चे हमना आज आपनी वच्चे उपस्ती थया आएवा सुरत महानगर ना जुजारू अध्यक्स मानियस्री निदिन भाई बजिया वाला माटे जोड़ दार ताड़ियो थिरी जाए मुर्तरू केंद्र सरकारना मंत्री मानियस्री मंसुग बई मान्डविया जी थोड़िक शणों मा अपनी वच्चे उपस्ती थनार चे द्यारे मंचासीन मंचासीन महानुबावनु पन आपने सन्मान करी लिये अपनी वच्चे 24 सुरत संसतीय मत्रीस्तारना लोगप्रिय सांसत स्रीमति दर्शना बेन जर्दोस उपस्ती छे एमनु पेला साल्ती सन्मान करवा माटे हो स्री प्रवीन वई पटेलने विननती करू जो अपना लोगप्रिय सांसतना सन्मान दहिरुचे आपना जोड़दार दाड़ियो माटे उविनन्दी करूँज। मंसुपबई आपनी वच्चे उपस्तित थाई राया छे अने मारे पड़ विजा करेकरम मां जवान उचे पन आजे खूब सरस हुजोवनी गईकाले जे नरेंद्र भोधी जीनी सरकार ने चार वरस थाया अने आजे पस्ची मिदान सबहनी अंदर आपना धारासे बेशरी पूर्णेस भाईये खूब सरस देश भक्तीनों कारेकरम राख्यों वीर सावर करजीनी आउतिकनी यादगिरी मां एमने पना आजे याद करवा माटे आपने सव याँ बिघत है आजे तारे सव ने शुबेच्छा पाढ़ू जू अने नरेंद्र भाई ना सपनानू नव भारत ना निर्माण माटे अने एक विद धियोजनाओ साथे लोको सुधी पोचोवा माटे अग्यर मी जून सुधीना वीविट कारेकरमों आपने सव आयो जोईन करिया चे गईकाल थी अमित्पैशानी प्रेस कॉन्फरेंस अने कटक नी अंदर थी ओरी साथी दरेंद्र भाई आपेलो एमनो इसब के चार वरस्त नी अंदर अने सामे साइट वरस्त नी सरकारे करेला काम और नितुल्ण ना करीने एमने एमनु पोतानो विजयन आपनी वच्चे मुखी दिदू छे आज नी सवरे केंद्री अमंत्री घिरीराच्ची जी जारी हिया उपस्ती थाता अने कार्यकरम दर्मयान मनकी वात पड़ अमे सववे साथे मडीने सामडी अने आवनार दिवसों नी अंदर विवित कार्यकरमों करवा माटेनी प्रेलना हम्मे सा नरेंगरबैनी मननी वात वार आपने जानवा मडे छे पांच्मी जुन्नों कारेकरम आपने आपयोचे विश्व परियावणन दिवस नो एवीज रिते आपना महापुरुसोरे याद करीने एमनी याद मा जेकई कारेकरम मों योजाता हो एने याद करीने आपनी संस्कुरूती ने याद करवा माते नौ आउसर चे वीर सावरकरजी माटे गणू बदू केवासे आम तो पुर्णेज बई जारे बोलवा खुबा थाई त्यारे एमनी पासे नौ भाथू खुब होई छे कोई पर विशाई पर गणू बदू बोली सके अने एमने गमतो विशाई छे गमती भासा मा बोले छे पण वीर सावरकरजी नी स्वृती माँ आपने वाचया छे पण एने अंदामान निकोबार नी अंदर नी जेल माँ जेग छोवाई छोवनी कोटडी माँ पूरेला एनो दर्शन करवा थी हलना संजोगो माँ अने तिये वकत नी यातना ओने आपने खाली ये बेने कंपेरि ये जन्तापाटी ना आदर्श गणी ने आपने घणी मदी वातों करिया छे कॉंग्रेस ने अब दू गमतू न थी इतला माटे जा आपने आपनी वातों लेने जरे लोकोनी वच्चे जता होई त्यारे खास करी ने विकास नीज वातों करी ने कोई विवात मा पड़िया बगर अनेक विद योजनाओ जे सरकारे घरीबों माटे बनावी छे एक घरीब प्यक्ती जे बार वरे शुदी कुझरात राजयाना मुख्यमत्री रहा पची जे सफडता पुर्वक जे कई योजनाओ नो अमल करे ओ येनू अमली करण माटे अवे जरे देशनी अंदर एप अपड़े एनो सअथी बहलो अनुबव करी चुखया चेस तो मारीस दाउने विननती चे अवनारा दीवसों मा लाभार moraläg टी सम्मेलनने अको योजना वो लाब मड़ी चे उजवाला योजना मुद्रा योजना लाबार्ती सम्मेलों नो करवाना चे प्रजानी बच्चे जवानू चे स्वच्चेता अभियान करवानू चे बदा कारेकरम आपने खुब उच्छा पूर्वक करिये अपनी बच्चे एंद्रिय मंत्री श् प्यारे पाच्चे आपनी वच्चे आवाना चे परम्दिवसे पाचा आपने अवति काले रूपला साहिबनू एक भुद्धी जीवी साथे नू सम्मेलां चे आपने शवे भेगा मानी ने एमा पन सामबड़वानू चे बूच संपर्थ करवानों चे तो आजन्या चार व अपनी बच्चे केंद्र ना देश ना वड़ा प्रदान अजय सिंदरेंद्र भाई, मोधी ना नित्रुक्तरवाडी, सरकार मा रोड, ट्रांस्पोर्ट, हाईवेश, जिपिंग्स, केमिकल एड़ फर्टिलाइजर ना राज्यकक्साना मंत्री, अधरिया, आपना स्री मन्सुप भाई मांडविया जी ये उपस्तिची त्यारे, जोड़दार ताडियों थी, एमनों स्वागत करिये, बोलो बारत माता की, ते हाथ हुचा करीने, मानिय स्री मन्सुप भाई मांडविया जीनों स्वागत करिये, बोलो बारत माता की, बारत मा बाता की वन दे, वन दे के राव, पुर्वस्राहिनिक श्रीमती नुटन जी, पुर्वस्राहिनिक प्रेम सर्मराट जी, जो आपनी वच्चे उपस्टी दिया रहा छे, तो आपने एमनू हार्जिक स्वागत करिया छे, अभिवाधन करिया छे. मंच पर विराजमान, बारती जन्ता पाटी नुट सिर्ष नेत्रूत्व जयर उपस्टी चे द्यारे, एमनू सन्मान करवानी तक पन आपड़े जड़प थी, जड़पी लईए, आजना आ कारेक्रम मा, आपड़ी वच्चे दिल्ली थी बदारेला, आपड़ा सवना, माननिय स्री मन्सूक बै, मान्ड़या जिननु, सन्मान माटे, आजना कारेक्रम प्रयूजियो छे रिवा, पस्चिम विधान सबना लोक्रिय विदायक, माननिय स्री पोनेशब्अग मोधी न विननंदी करऊंचु मलनिया श्री मन्सुक भै मांडेवय जीनु शाल सी सन्मान करवा माटे आपड़े चोड़ दार दाड़ियों थी वजावीशु स्वातंत्रवीर विनायक दामोदर सावरकरजी उपर आजे आउती काले जारेवनी एक सो पांत्रीस मी जन्में जेनती शेत्यारे स्वातंत्रवीर विनायक दामोदर सावरकरजी ना जीवन उपर आपड़े जेमनु मनोनित उत्बोदन आजे जरा सामपणगाना छे त्यारे एवा दिल्ली विश्वे विद्यालाईना राध्यपक अन्ने स्वातंत्रवीर सावरकरजी उपर जेमने प्येचडी करियु छे वहा मान्निय श्री अरिंद्र जी स्थिवासत्तोंट जीननू पण संद्मान माटे उस्री निरोवाई साने विनंती करूँ छुँ स्री दीग्विजैसी बाराटले विनंदी चड़क्ती अरिंद्रेजी नू सन्मान करे अपणी वच्चे गुजरात प्रदेश बार्तिय जिंदा पार्टी ना महामंत्री सुरत ना प्रवारी अने हर हम्मेश संगना नात्पक कारियों मा जयमनू सुरत महानगर तदा समगर गुजरात माने रुप्रदान चे वा मन्यस्री बरस्ती जी परमार्ज भी या उपस्ती चे त्यारे मन्य बरस्ती जी नू स्वागतने सन्मान माटे ओं डॉक्टर रमणबै परमानने विनंदी करूछु आज ना कारियों क्रम्मा आपड़ सौने आशिर वच्चन माटे परमपुज्य संतो स्रीपन उपस्ती चे त्यारे परमपुज्य अमरिसान अन्जी नू सन्मान माटे ओं मानियस्री अनिलबाई बिस्किट वालाने विनंदी करूछु वड़ प्रमुख्ष्री मुकेश्वै देशान अन्जी अमरिसान अन्जी नू सन्मान करे महाम मंदले स्वर परमपुज्य स्री सिताराम जी नू दाज जी नू पन शन्मान माटे ओं श्री विनूबै विनंदी करूछु महाम मंदले स्वर श्री लक्ष्मन दाज जी महाराज नू शन्मान माटे श्री निलेजबै पटेलने विनंदी परमपुज्य बटुकिरी महाराज नू शन्मान माटे ओं श्री दिलूबा वाडाने विनंदी करूछु अपनी बच्चे सुरत मनबाना मेयर सुरत ना प्रतम नागरिक माननिया स्री मती अस्मिता बेन सिर्वेवा पटुपस्ती चे यह मनू सन्मान करूआ माटे नगर सेवक माने श्री निलेजबै साने विनंदी करूछु करूँ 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 करे ना कैं Chief यह मनूं आजना देसबक्ती रंगारंक आर्गरिक न्हींदि आजना प्रत यह की साल राक सिर्वेवा प्रती निलेजबै सेवक माने श्री यह मेंद सीर्वेवा पर कंदूदे नागरिक मैर माने श्रीमारिक मान Swar curso पार्टिय जन्ता पार्टी केंद्रिय मंत्री हमेशने माटे केंद्र मा रही औने रस्ता मार्ट अने पार्किंग के अन्य सुविदाओ खूप सारी रिते मेडिकल नी द्रश्टी अपाए तो प्रयास कता एवा मंत्री सी मंसुप बाय मांडवया साय अमारा प्रभारिय अमेशने माटे मार्दर्शन करता मामंत्री परसी जी अत्यारे जेमनी विदान सबानी अंदर आपने सव बेश्टी ने अम्मेशना माटे संगटने सक्रिय करता एवा पच्चिम विदान सबाना तारा सब्य पूनेशवाई मंच पर ना दरेक आजे वड़ीलो महनुभाओ कोर्परेटर स्री ओ पदाधिकारियो हो देदारो कोर्परेटर स्री ओ अने दरेक मौर्चाना प्रमूख माहमंत्री आपने दरेक कोर्परेटर स्री ओ दरीकोड ना प्रमूख महामंद्री कार्य करताओ सोसाइटी ने आजे सर्ववडी लोना आसीरवाती आपने खुब सारी रिते भारतिय जंता पार्टी नुँ शाशन करी रे आजे जेमने वर्षो पेला खुब ज भेश करी ने आजे दमदमदी करी चे अने विश्वनी अंदर जारे आपना अधनिय वड़ा परदा नरेंद्रभाय मोदी जै अने विश्वनी अंदर महासता तरफ जारे आपना देशने लही जवा प्रहेतना करी रिया छे एवा समये मात्रने मात्र आपड़ा त्लो संकल्प करवानों छे कि आ देश नो आ विश्वनो आ राष्ट्रनो औने आपना राज्ये नो औने आपनो सवनो जो विकास तसे तो मात्रने मात्र भारतिय जंता पाटी ना अने आपना आधर्णिय वड़ा प्रदा नरेंद्र भाई जे सूज बुस्ती चालू प्रवर्तमान समये पार्की ने युवानो ने जे टेक्नोलजी इनोवेशन साथे अगर आपना राष्टर ने कही रिते लही जवानों जे ना प्रहेत्ना करी रिया जे एमा आपने सव साथे मली ने जोडाए जे पन होई मात्रने मात्र भारतिय जंता पाटी अने लोकोनो जबिकास आ बेद रष्टी राकी ने आपने आगर वदी शू तो कोईने शंकाने स सामे पन कोई नजर करी शक्षे और आपनी भारतिय जंता पाटी ने क्यारे कोई हजम चावी शक्षे अतले आधनों संकल्प आज रोज आपने सव लेए आपना आधर ये वडाप्रदार नरेंद्र भाही ना कालनी अंदर चार वरस पून थिया छे रूट लेवल ती लाई अने जेकाई आपनी प्रश्णों मुश्केलियों तकलिफ हती आपना देश ने आर्तिक अर्थतंत्र दी वदारे मजबूत करू तूं साथे साथे आपने गणा बदा एवा प्रश्णों हता के वर्षों पेला तवाज होए औने ए आजे नरेंद्र भाहे ए प्रश्ण सोल क अने बेंग साथे जोडवी अने माता बेनों नी जेकाई मुश्केलियों हती चुला थी मांडी ने जेकाई ने गेस नी जरूरिया तती ए वस्तों पुना रोड रस्ता जे गती आगण वद्वा जोए बन्वा जोए एनी पन गती आजे 23-23 किलोमीटर सुझी पहुची होए अने अक्खा देश्ट मां जहां पन जोओते जे पन राजे ने अंदर जोओते आविकास विकास दे विकास से तो अपने सवसाते मड़ी आविकास मां सहयोग करिये ए जाशा साते विर्मुचू जय ही जय जय कर वे गुचू माननीय मेयर स्री ने जोड़दार ताड़ियोती बतावी सु मित्रोई कगत्यनी जयराद आउधी काले बारतिय जंता पार्टी सुरत महानगर द्वारा देशना वड़ा प्रदान आदेने स्री नरेंद्रबै मोदीना नित्रुतोवाडी केंद्र सरकार ने चार वरस तुसासन ना पूना थाया चे द्यारे आउज़वणी मा केंद्र सरकार ना मंत्री माननीय स्री पुर्सोत्तम जी रुपाला जी नी अध्यक्स्तामा प्रबुद्ध नागरिक संब्यलन नू आयोजन करवा मावी चे द्यारे आ कार्यक्रम मा उपस्तित थावा माटे बार्दी जंदा पाड़ी सुरत महानगर तरफ थी अईया उपस्तित तमाम कार्यकरता बंदू भगेनियोंने तमाम समाजना स्रिष्टियोंने आ कार्यक्रम मा मोटी संख्यमा उपस्तित थावा हार्दिक आमंत्रन पाठाविये चे हमें हुँ विननती करूँ जोग बारती जन्तापाटी गुजरात प्रदेशना महाम मंत्री आपना स्री बरस्ती जी परमार सहीब ने आज इना प्रसंगे आपने सवु कार्य करताओं ने मार्ग दसन माड़े भारत माता की भारत माता की वीर सावर करजी ने जहेंती उजवा बेठा जोग जरा जोशती भारत माता की भारत माता की आजना अपस्चिम विदा विदान सभा द्वारा आयो जी केंद्र सरकार ने चार वर्ष नी जे उपलब दी छे अने सावर करजी ने स्रद्धान जली आप्पा माते ना कार्य ग्रम मा अपड़ी वच्चे उपस्थी केंद्र सरकार ना मंत्री अमरा मित्रा अधर्णियम मंसुग भाई आविस्तार ना धारा सप्य श्री पूनेज भाई श्री वास्तार जी डायस पर उपस्तित मेर्स बेन अश्मिता बेन अमरा बदा धारा सप्य श्री वो पदा दिकारी श्री वो अईया उपस्तित कार्य करता भाईयो वेनू चार वर्ष नी उपलब्दी अने अमा पन केंद्र ना मंत्री मंसुग भाई आपणी वच्चे चे पन विशय मुखवाना चे बड़ा उपलब्दियो नी वाद करवानी लालच कोई ने पन थाई येवो सरस चार वर्ष नू समवेद ना सबर आयोजन समवेद ना सबर अनेक योजनाओ त्रोण वर्ष पुरा थाया त्यारे मीडिया ना मित्रों ये कार्य क्रम मा मने पूछियो दू के त्रोण वर्ष नी उपलब्दी आखने वड़गे इवी कै त्यारे मित्रों में कयो तू मिडिया ना इवित्रों ने क्या नेक योजनाओ छे समगर देश बर्णो समतोल विकास करवानी दिसामा केंदर सरकार नरेंदरपाईना नेत्रोत्वमा अगडवदी रही उचे पड कोई एक उपलब्दी गणावी होय तो केंदर सरकार मा आटलाव प्रसक्रों ये वक्ते त्रोण वरस तह आटा आजे मने केवाननों मन्ताई चे का āचार वरस मा केंद्रा नी कोई जो एक उपलप्ती गणावी होई पहली उपलप्ती तो केंद्रा ना अमारा कोई मंत्री सामे प्रष्टाचार नी आंगडी नसी चिंदाई आशों थी मोटी उपलप्ती छे मित्रो दास वरस्त ना UPA ना सासन मा केंद्रा ना कोंग्रेस ना UPA ना सासन मा हकत एक एस्टीसी नी वाद करिए एक निकम नी वाद करिए तो साथ हजार करोण नो व्रष्टा जार एबने करियो छे मित्रो आनापुनती खबर पड़े कि आपने ते वक्ते कहता था के बार लाग करोड तेर लाग करोड केंद्रा नी UPA नी सरकारे जी व्रष्टा जार करियो छे मित्रो आनी सामे भारतिय जन्ता पर्टी ना चार वरस्त ना लेखा जोखा करिये तो बार दर्शी वैवट आपपानू काम नरेंद्रभई ना नेत्रोत्व मा अमारा मन्सुक बाई सहीत बदा मंत्रियोय करियो छे त्यारे अमने अभिनंदन आप पूछो नरेंद्रभई ने गुजरात बाजब तरप थी पन अभिनंदन आप जोए ये मेसेज आपणे मन्सुक बाई द्वारा नरेंद्रभई सुद्धी पहुँचा डिये मित्रो अनेट योजना हो छे उजवला होई उजाला होई जन्दन योजना होई आयुस्यमान भारत होई एक बे योजनानी जवाद करी विजु मन्सुक बाईना भागे मारे रवादे होई मित्रो अनेट योजवला पहला पांच करोण लोकों गरीब मध्यम भर्गना दूर सुदूर रहता कुटुम बने गेस आपणी जयरे वाद करी नरेंद्रभई त्यारे बदा लोकों ने वास्तविक्ता नती लागती नरेंद्रभई त्यारे आ देशना सोखी लोकों ने कईयों के भगवाने तमने आपियों छे गणू आपियों छे जो तमारो भाव होई तो गेस नी सबशेडी जे तमने मणे छे छोड़ी दो मारे गरीब लोकों सुधी ग्यास पहुचाड़ों छे मित्रो आश्चरिय वच्चे आनद वच्चे एक नेता मा स्रद्धा होई त्यारे सूपरिणाम आवे ये नरेंद्रभई नी एक अपिलने कारणे सवा सो करोड़ लोकों हिंदोस्तानी ए गैस नी सबसीडी छोड़ी दिती औने आजे आपने गैस गरीब सुधी पहुचाड़ी सक्किया छे पाज करोड़ लोकों ने गैस आपपानो तो पन नरेंद्रभई ने एमनी सरकारे लक्की करियो के आपने आठ करोड सुधी पहुचाड़ों छे मित्रों आवनारा समय मां एक वरस मां आठ करोड गरीब लोकों सुधी गैस पहुची जवानों से द्यारा उपलगती छे समवेद ना सबर योद ना जारे केंद्र मां होई के गुजरात मां होई प्रमानिक सरकार होई पुलिटिकल वील वारी सरकार होई तो सुपरिणामों आवे एक केंद्र ने अमारी भाज़पनी सरकारे प्रस्तापित करी दिदू छे मित्रों दुनिया दंग रही गई छे योजनावनी साथे बीजी एक उपलब्दी नी वाद करवी छे मारे बीजी आखे उड़ी ने बढ़गे भी उपलब्दी होई तो केंद्र मा मनमोहनसी नी UPA नी कॉंग्रेस नी सरकार हदी त्यारे दुनिया हिंदुस्तान नी नोद नहती लेती क्यारे मनमोहनसी हिंदुस्तान मा थी जाए अमेरिका जाए जाए जापान जाए चाइना जाए बिजारा देसों मा जाए अने हिंदुस्तान मा पाछा आवी जाए कोई ने खबर नती पड़ती पड़ हवे नरेंद्रबाई जाए छे ने ये अमेरिका जाए जापान जाए जापान जाए चाइना जाए त्यारे दुनिया जेरी ते स्वागत करे छे लाल जाजम पाथरी ने अने त्यारे आपडो कॉलर हुचो करी ने आपणने गवर उठाई ये भी आज चार वरस ने उपलब दी छे मन मोहन सी जदा त्यारे कोई नोंद नतू लेतू नरेंद्रभाय जेवा पलेन ना पगतिया उतरे छे ने त्यारे आअए अमेरिका जपान चाइना ना राज द्वारी उने लागे येम लागे छे के हिंदुस्तान मा थी हवे पहला जिवो डीलो पोचो मानस नती आउतो हवे तो हिंदुस्तान नो जाने सी पलेन ना पगतिया उतरता हो आई येवो गवरो आपन ने थाई अने मित्रो दुनिया ना आवे थाई गियो छे के सौदा बराबरी का करना पड़ेगा हवे जैम मन मानसी सही कराई लेता पहला येम आवे हिंदुस्तान ना वड़ा ब्रदान जाए छे त्यारे छे कई करारो थाई छे ये आपनी वाट आपनी नोन पण दुनिया ये लेवी पड़े छे ये वो वातावरन थाई उचे त्यारे मने लागे छे कि आपने इक जादनी उपलब दी छे आपने गवरों थाई मित्रोयोग दिवसली वाद नरंद्रवाय दुनिया सामे मूखी औने आखी दुनिया स्विकारी लिदो तो आउना रा समय मा हिंदुस्तान कई दिसा मा जवान आचे औना अनसार आ चार वरस मा मड़ी गिया चे अने चार वरस मा एक पची एक पची एक बावीस राच्यों सुधी भारतिये जनता पार्टी नी विजाई पता का बहुंची जे त्यारे कॉंग्रेस सहीद विरोध पक्सों ना पेट मा तेल रोडाईशे माशली सत्ता जेम पाणी वगर तर्फडे ये मा कॉंग्रेस सहीद बदा विरोध पक्सों सत्ता वगर तर्फडिया माई रिया चे नहीं याम उत्तर दक्षिन द्रू जेवा लोकों बेगा थाया रेल आवे ने तापी मा आवे तो न आवे मा तापी ने प्रात्ता करिये कि आवे तो सूरत नी जाहो जलाली दक्षिन नी जाहो जलाली गुजरात नी जाहो जलाली बदा रे पर पहला रेल आवती त्यारे आपने जोता कि एक जाड़ पर उंदर पन चड़ी जाई, बिलाडी पन चड़ी जाई, नाग पन चड़ी जाई एक बिजाना विरोध पासियों जाड़ पर चड़ी जाई अन्य जेवो पाणी उत्रे तेवों पचे एक बिजाना खावा मटे शरू थाए अमनी दोड़ येम अमना नरेंद्रबाई ना डर थी भारतिये जनता पार्टी ना डर थी हाँ बदा बेजार ओगनिस पहला बेगा थाया छे पन मारेम ने क्यों छे कि तमें गबेटला बेगा था गुजरात अने देशनी जनता ये गरीब लोकों ये नक्की करी लिदू छे के देशना वड़ा ब्रदान बेजार ओगनिस मा पण नरेंद्रबाई मोधी जसे मित्रों अनेक योजना वोना अधारे जैरे आ वातावाण बन्यू छे त्यारे आजनों दिवस संकल्प करवानों दिवस पुनेज बहे थोड़ी वाद सावर करजिनी करी छे श्री वास्तव जी करवाना चे पण मने एक वाद नो उल्ले करवानों मन्त आई चे अन्दाबान निकोबार वर्सों सुदी जेम्डे अनेक स्वातंतर संग्रामना शेना नी वोए जैल वाज भगोतों हुन जैरे आन्दाबान निकोबार गईो त्यारे यह जेल मा ज्या रहे हूं गयो त्या हरे जे कोटड़ी मा शावर करजीन राखिया था त्या हरे पहला मैं तु तिया प्रणाम करया और हम आपने बदा हिंदूस परंपरामा मानिये छे न जे स्रद्दा बाउ वो थाई छे हुँ सावर करजी नी ये जैलनी कोटड़ी मा गयो त्यारे मने हम लागयो के चारे इधा मैं आछे ने ये आधार श्रद्दा पाऊ थी मैं हमने त्यारे प्राणाम करया था अमारी साथे जे आखी अमनी विशय वात अमारी सामें जे मुक्ता था ये भाय हैं कई हो क्या कोटड़ी नी जैलनी एक इजपन जग्या एभी नती के जहां देश भक्तिती सबर कवी ताओ वीर सावर करजी ना लखी होई मित्रो आवास वीर सावर करजी जे मुने पोता नो जीवन भारत माताने समर्पित करी दी तु तेरा वहवामर रहे मात हम दिन चार रहे न रहे आजना दीवसे आपने क्रुतक नता व्यक करवा माटे नो आजना जली भावान जली आपा माटे नो आजनों दिवस्चे त्यारे वीर सावर्गर जी ने पढ़ों मारा सब्द पुस्ट भावान जली आपी ने मारी वाद पुरी करूँ छो भारत माता कीजे मानिय स्री बरस्ती जी परमार सहेब माटे जोड़दार ताड़ियो थी अमने बदावीर अने अवे हूँ आपनी जोड़दार ताड़ियो थी अमन्तित करूँ छो केंद्र सरकार ना मंतरी मानिय स्री मन्सुक जी मान्डेविया जी ने देशना वड़ापदान मानिय स्री नरेंद्रबाई मोधी ना वड़पड हेटन नी चार वरस्त ने उपलपती दियो तेमाज आउनारा वर्सो मा विकास नी नवीक सिती जो सर करवाना छे त्यारे आपने सव कारेकरोने माट दसन माटे आपनाई जोड़दार ताड़ियो थी अमन्तित करूँ छो मानिय स्री मन्सुक जी मान्डेविया जी कारेकर टो माला राम बष्दो कर माला है मुत वानारी सुक जै कारेकर लाउक सुरत पच्छिम विधान सबा ना दारा सब्य अधलिय पोलनेश्वाय मोधी द्वारा आयोजित केंद्र सरकार ना चार वर्ष पूर्ण थवा निमित्ते आजना कारक्रम निंदर उपस्थीत जमने आपनने हमनाज उत्बुदन करियो अमारा पार्टीना महामंद्री मारा मित्र अधलिय बरस्थी जी वीर सावर कर जी विशे जो आपनने मुद्बुदन कर बना चेवा अधलिय श्री वास्तव जी तमाम दराशब्यश्रियो पार्टीना आगेवानो उपस्थीत कारक्रत्ता बंदो पायो अने बहनो पार्टी जन्ता पार्टीना नेत्रुच्व बळी नरेंद्र बाईनी सरकात चना चार वर्ष पूर्ण थेयाच तमने वह थतो उषै के कोनेश बाई आमंत्र नायपूचे चार वर्ष निमीते मनसूग बाई चार वर्ष नी सित्धियो गडावानाच तमने एम पन थतों से के कायम माटे आपने सिद्धिवो सांबलता आएवा छिये टेलीवीजन उपर सिद्धिवो सांबलिये छिये गई काले प्रधान मंत्री जी जे उत्पोधर करियो एमा पार चार वर्ष्णी सिद्धिवो जलकती है ती आजे सवारे दिल्ली नो इस्तन पेरिफेरियल हाईवे बे हजार करोड रुपयाना खर्चे बन्यों छे एना उद्खाटन निमिते एक नौ किलोमेटर न लामो रोडशो हतो पारत सरकान न रोड मंत्री दरीके हुपान ए रोडशो नी अंदर आजर हतो नौ किलोमेटर एक धारी लामबी लोकोनी हार माला सब्जाएली हती जेवो रोडशो सुरत की अंदर थेव हतो एवो रोडशो दिल्ली नी अंदर जया आपनी सरकान चाली रही छे जया केजरी वालना जुठाणा चाली रहा छे एनी सामे नरेंद्र भाईना समर्तनी अंदर नारे लागता हता नारे आता अगली बार मोधी सरकार और नारे एकला माटे लागी रहा था दोस्तो कार करता तरीके तमे नहुँतो भारती जनता पाड़ीना विकास्ति बात करिये परन्तु जनता आव विकास्ते जिले छे करी नरेंद्र भाई चे कही होतु एन नरेंद्र भाई करी बताए उचे अन एकला माटे जनता लेऊ था रहे हुचे सरकार अमारा माटे काम करी रहे चे सरकार अमारी सरकार चे और जे कमिंटमेंट साथे अपने वर्षो सुधी जोयुँच चुटनी आवे चुटनी नी अंदर वाईदा थाई वाईदा ना वेपार थाई पास्त विक्तानों आधार ना होई चुटनी पुरी थाई अटले वाईदा वाईदा नी जग्याए रही जाई जेवी मैनी फेस्टों निंदर वाद करी होई एनु कोई इप्लिमेंडेशन ना होई मित्रों मने केता आनन दाई जे नरेंदर भाई गयो तू जारे 26 में में 2004 ना दिवसे शपत लिदा बची प्रतम पत्रकार परिशत निंदर गयो तू मारी सरकार गरीब शोशित अने सत्तेश समर्पित रेंशे आ समर्परण भावने व्यक्त करवा माटे नरेंदर भाई जे निर्डेवो कर्या एन निर्डेवो छे एनले सपनों आप्यों कि मारे नवु भारत बनावो जे नवु भारत ले क्यों भारत होई नवा भारत नुँ सपनों आपता निसादे नरें मारू भारत गरिबी मुक्त भारत होई मारू भारत प्रश्टाचर मुक्त भारत होई मारू भारत क्यों होई मारू भारत आंतकवाद मुक्त भारत होई मारू भारत क्यों होई जा संप्रदाय बाबतोने स्थान न होई संप्रदाय मुक्त भारत होई जाती वाती मुक्त भारत जादी वाद्ती मोगत सम्रदाई वाद्ती मोगत एवा भारतना निर्मान माठे नरद्रवाई कमर कसी अनि कमर कसी यहनू परिणाम अंतेरे आपणी सामे जोयरियाज नरेंद्रवाई कहयू के देश्ट ने अंदार गरीबों नामे वातों दो थती हती गरीबों नामे बाशनों पन थता हता परंतु गरीबों ने मर्तों तूसू 111 ने अंदार सौर्गास्त इंदराबेन गांधिये गरीबी हटावनों नारो आपयो हतो जार कि देश्ट में बेंकों नुराष्टी करन धयू कार अंदीराजे कहयो तो कै गरीब लोकों ने लोन मली रहने ऐतला माटे गरीबों ने आवाश्टी करन धुराब्द थाए तन लोन माटे बेंकों न राष्टी करन करी रहाए었다 परिंतु गरीब ओने बेंक आओना राश्टी करन थी फाइदों नो थियो गरीब लोगों बेंक मां लोन देवा माटे जता हाता तो केता हाता के तमारी पास है income tax तो return छे तमारू बेंक ने अंदर एकाउंट खोलावा माटे 10 कागल मागता हाता 10 कागल गरीब व्यक्ति क्या थी लावे बे तरन धका खाए मजूरी करतो करतो एक वकद जाएन बे कागल मागे बिजी वकद जाएन तरन कागल मागे गरीब थाकी जाए बेंक ने अंदर 31 करोड परिवार 31 करोड लोको बेंक एकाउंट थी वन्चित हता नरेंद रमोदे कहिऊ नव भारत कोने के वाई गरीब वो प्रतिरू कमिटमेंट कोने के वाई नरेंद रमोदे कहिऊ बेंक ना ओफिसरों ने बोलाया बेंकों ने बोलाया कहिऊ आग गरीब लोकों पासे 10-15 कागल गोतवानों समय नहोई तमें कोतीलो कया परिवार नुँ बेंक निंदर एकाउट न थी बेंक निंदर एकाउट न होई तो तमारे यादी बनावनी छे यादी बनाईने फोर्म लईने तमारे एमना घरे जवानू छे तमारे एमना घरे जैने एने तमारू अंगरे जिनू फोर्म बरता ना आवडे तमारे फोर्म बरी देवानुछे एने कदाज साई करता नो आवडे तमारे एमनो अंगुठो लई लेवानुछे अंगुठो मारी दे एमी पासे कदा आज बैंक ना एक खाता नियंदार डिपोजिट जमा करवे माटे पैसा ना होई तमारेने जीरो बैलेंस थी एकाउंड खोली देवानों छे मित्रो केता आनन धाई जे एक त्रीश करोड लोकोना बैंक नियंदार एकाउंड खोली गया गरीबों माटेनों काम किवे दोस्तो बाशनों थी नारा थी गरीबी नाभूद न थाई मित्रो वर्तमान समय ने अंदार शास्त्रों ये पन कही हुँछे गरीबी छे ने ये अभिशाप छे जे व्यक्तिक गरीब परिवार ने अंदर जैन्म होई ने नती आने स्वामान समाज ने नती स्वामान आपतो नती स्वाभी मान थी जिवीशक तो एक गरीब एने घरूपर छत न होई देशनी आजादीना सित्यर वर्ष पची देशना एक पुइंट सत्यासी लाक लोको ए अब परिवार ने पोतानु छत मलूँ जे एक करोड परिवार ने घर नू घर आपी दीदू जे अने 2022 सुधीनी अंदर देशना एक एक गरीब परिवार ने पोतानु घर मली जाई ए प्रकार ना कारेक्रमों चाली रहाँ चे वित्रों भाष्णती गरीबी नाबूत न थाई एक गरीब लोकों के गरीब लोकों के गामडा मा वस्ता होई शहनी अंदर वस्ता होई गामडा नींदर किसा नेतो होई ये नुँ भलू करूए तो गामडा ने सत्दर करूपर से गामडा नींदर आज दिना आटसट वरस पछी अढ़ार हजार गामडा नींदर विजली नहोई अडार हजार कामडा मा पेला विजली पोहचाड़ वीच अडार हजार कामडा ने अड़्स तेपल वर्ष सुधी तमें शाशन करिए तमें अडार हजार कामडा ने विजली थी वनचीत राख्याच अने तमे नरेंद्र मोधी पासे इसाब मागो छो गुजरात न माटी पगा नेताओ विज़े इरुपाणी पासे इसाब मागे छे मित्रो अढ़ार, अजार गामडाने विजली पहुचाडवानू कांग गया आठ्वाडिया नरेंद्र मोधिनी सरकारे पुरू करी दिदू अटलू नए दोस्तो देश्ट निंद चार करोड परिवार हता बराबर समझो जे लोको चोरे चावटे वाद करे जेने हैनो तमे जवाब आपी शक्षो देश्ट निंद चार करोड अटलू के कदाच वीष्ट 22-24 करोड आपणा परिवार चे आखा देश्ट निंद आ वीष्ट का परिवार एवा हता जेना गरे आव विजली नो दिवो नोतो जत्तो जेना गरे विजली नोती पोची नरेंद्र माई 24-24-28ार निंद आ 60,000 करोड रुपया खर्चा नकी करिओं मोदी सरकारे भारती जन्ता बाड़ी नी सरकारे अने मित्रो 2,018 डिसेम्बर सुधी नी अंदार एके एक घर सुधी एके एक गरीब परिवार सुधी चाहे पैसा वालो होई न होई चाहे अमनी पजे कनेक्षन लेवा पैसा होई नहोई दिसेंबर बे अजार अडार सुधी आज चार करोड परिवारों ने घरे विजली जगावानू काम आज चारे चालू जे बे अजार अडार सुधी नियंदर पुरू थे जवानू छे मित्रो देश नियंदर परचिवाद करदा ता रांधन गेस गेस तो सिलिंडर मने खवर जे है हुँ आस्थी ओगणी सोने पंचानू सत्ताणू नियंदर एक मंडल नो तालू का मंडल नो तालू का भारती जन्ता पार्टी नो प्रमुखतो अन ये वक्ते राजेंदर जिंगराणा अमारा सांसे धाता ये राजेंदर जिंगराणा ये एक वकत मने गेस ना सिलिंडर माटे ना कोटा माधी फोम आई पू हतो आट दिवस सुदी ये फोम ने उन गंजामा लईन फरतो तो कोड मले जो केद हो तो मने राजु बैए खोटा माधी फोम आई पूछे अवे मारा गरे गेस नो चुलो आवी जसे मित्रों आत देश नी अंदर पचास टका परिवारों पासे गेस नो चुलो नहोई गेस नहोई आठ करोड परिवार ने पाच करोड परिवार ने तो गेस नू सिलिंडर उपलब्द करावी दिदू मित्रो आठ करोड परिवार ने गेस नू सिलिंडर मडे एना गरे दीवो जले एना माटे एनो प्रयास थाईरे होच एविर इत्या आरोक्य ख्षेत्र नी इंदार अनेत निर्णे उथाया हैल्थ आवशक्चे मित्रों पेलू सुक्ते जाते नेरा तमें स्वास्त हाशे हो तो देश तंदूरस्त हाशे वित्रा देश नी इंदर स्वास्त हाशे ने तो विकास साथे कदी जोडवा मात दो तो हावतो आये तो इंप्राश रोड पाणिने लाइटनी बार थाई परन्तू स्वास्त मानस्तू स्वास्त हाई हैल्थ ये पन विकास नी साथे जोड़ाई भी चुई अने एकले माटे देश चिंदर विकास नो एक भाग ए हेल्थ होई शके नरेंद्र भाई कहिए हाँ मारात देश ना नागरीकों ने अमारे हेल्थ सिकुरिटी आपपी चे हेल्थ सिकुरिटी आपपा माटे मित्रो हेल्थ चे मनेखबर चे आ देश नी अन्दार 56 लाख हेवा परिवार दर वर्षे बिलो पावर्टी लाइन निचे जेता रेचे गरीबी रेखा निचे जेता रेचे शुकाम आमाधी जेनु गामडानु बेक ग्राउंड और शेने खबर शे शहर नी अंदर पर कोईने मोटी कोईने हाटनों आपडेशन करूपडी होई अब शथिति न investigative आंदर गरीब परिवार होईने खर्च पोग पहुंची न शक्रता ये क्यारेक शावकार ना देवादार बनी जाए अने गर विखाय जतों होई छे गहर ना बालकोनों भणवानों शिक्षन रजली जतो होई छे हेल्थ सिक्रिटी दरेएक लोकोने स्वास्थाईनों अधिकार मले आईश्यमान भारत योजना लोंच थाई छे आईश्यमान भारत योजनारा मात्यम थी देशना मित्रों दस करोड परिवार आज थी चार वर्ष पेला खदाज तमें कोई साम्बली होशे तो ओबामा ये ओबामा केर करी योजना चलावी थी अखा देश ने अंदर ओबामा निया योजना नी वाहवा था दी ओबामा केर योजना सो होती ये ना देशना दस करोड लोकों ने हेल्थ सेक्यूरिटी आपड़ी मित्रों नरेंद्र मोदिये देशना दस करोड परिवार अटले के पचास करोड लोको पचास करोड लोको दस करोड परिवार ने एड परिवार मा वर्से दाड़े पांच लाख रुपया सुधी नू कदाच हेल्थ माटे नो बील आवे हेल्थ नो खर्च थाई बीमारी नो खर्च थाई तो इस सरकार भोगवी ले अवो विचार कोई दिवास आ माटी पगा लोकों ने आईवो तो खरो चेलोको नरेंद्र मोधी नी ठीका करवा माटे रोड उपर निकला चे येवा लोको भेगा थे गया चे यूपी नी अंदार अस्तित्व टकावा नी लडाई चे ने अस्तित्व जोखम मा आयो चे अस्तित्व टकावा माटे मराणिया प्रयासना भाग रुपे सपा बसपा यूपी नी अंदार एक थे रहा चे अटले के बिलाडी ने उंदर भेगा था येव ये विज रिते कॉंग्रेस जेडी एस भेगा थे रहा चे मंताने कॉंग्रेस भेगा थे रहा चे जेना माथी जे चुदा पड़्याता ये बधाय लोको बेगा थवा मिड़्या छे मित्र जे रिते देश नी जनता नरणरबाई साथे जुड़ी रही छे ने ए एना थी येवा फप्ली गया छे जेना हेसाबे आलोको आत्यारे जग्या गोती रहा छे एफोडेबल हेल्थ केर गरी बलोको ने सस्थी दवा मले देश नींदर 3500 में विभागना मंत्री छो फार्मा विभागना मंत्री छो मित्रो गरी बलोको ने सस्थी दवा मले आ कोंग्रेस वाला जे वाद करे छे ने मित्रो आ भारती जनावश्रदी परियोजनामा तमार त्या सुरत निंदर 52 जनावश्रदी स्टोर खुल्याज़ आर जनावश्रदी स्टोर नियंदार कॉलिटी, कॉलिटी मेडिसीन, सस्ती मेडिसीन, मेक्सिमम पचास चका मिनिमप दस विश्ट चकान सस्ता दरे मेडिसीन उपलग दे था ही रही चे हवे आ योद्ना कोणे चालू करीती वंग्रेशनला गणी वखत वाद करता होई चे कि तमें आमारी योद्ना चोरी गया चो आ तमें योद्ना बनाई थी 2008 नियंदार कि देश्ट ना गरीब लोकोंने सस्ती दवा मणा यना माटे जन अउश्ट दी स्टोर खोलवाजी उस्विकार उचु तमें बनाई थी क्यारे बनाई थी 2008 नियंदार अमारी सरकार क्यारे आवी 2004 नियंदार आठ वर्ष पच्छी आखार देश्ट नियंदार नववाणू स्टोर हाता अने 110 दवा नू यनू बास्केट हातू स्टोर रोज बन जदा हाता दवा उपलवद नो थी योजना ने आगल चलावी यमा बदल करें एक हजार प्रकार्नी दवा कॉलिटी दवा डेश्ट ना 3500 जनावश्ट दी स्टोर पर अज त्यारे वेचाई रही छे गरीब लोकों नी सेवा था रही छे मद्यमर्ण ना लोकों नी सेवा था रही छे कारण के बदलाता समय नियंदार लोकों ने रोग वद्या छे हेबेक्च्वल डीसीज वद्या छे दाकला दरीके सुधयू बीपी तयू कायम गोडी लेवी पड़े सुधयू डायबिटिक पेशन चे कायम गोडी लेवी पड़े सुधयू तोके कैंसर पेशन चे कायम माटे दवा लेवी पड़े सुधयू एड्स पेशन चे कायम माटे दवा लेवी पड़े सुधयू जे हाट काडियाक पेशन चे कायम माटे दवा लेवी पड़े आ कायम माटे जेने दवा लेवी पड़े मारे बीपी पी आई जे कंपनी थी मैं आ स्टोर चलावी जे ने सरकारे कंपनी बनाई चे एनाच CEO डॉक्टर विपलाव जी हता आप विपलाव जी है काडियाक पेशन मने खवर नहीं लामें यह बखत वाद करता हता मनके साथ मारे 10 महीने 1500 रुप्यान दवा लेवी पड़ती थी हुँआ कंपनी नों CEO CEO बनी ओटले मारा ध्यानमा आयू कि आपणे तो आदवा बू स्रस्ती वेचिये जेटले वेवेवा आपणी दवा खाऊचो मनके हाडा आद सो रुप्या निधाई च महीने 3500 रुप्यान उधाई जे मित्रो आग गरीबो माटे नों काम केवाई ने गरीबोनी व्यथा को समझी शके मित्रो जे व्यक्ति ये सिद्धपुर्णा रेल्यूए स्टेशन पार चाय नी किटली लेने चाय वेची होई ने गरीबोनी वातो सुखी ना समझी शके जो सुखी समझे बदू तो दुख विश्वनी अंदर नोट अके बदू दुखी लोकोरी वात जेने दुख सहन करिव होई ने एज लोको समझी शके आग गरीब लक्षी योद ना हो महिला लक्षी योद ना हो क्रुषिक शेत्रे ने इंदर जे कामो थाई रहाचे मित्रो खेडूत ने आवक डबल थाई एना माटे ना लगातार प्रयासो थाई रहाचे लोकोने युवानोने रोजगारी मणे तमे गडिवकत जोता हाशो आ लोको के रोजगारी देशनी इंदर नथी मलती युवानोने रोजगारी जापी दीदी होई और देशनी सम्रुद बनाए दीदो होई मित्रो आ आकडा तमे जो पावरपॉंट प्रेजेंटेशन ने इंदर जोई रहाचो आ आकडा बता भी रहाचे मैंकिन इंडिया मैंकिन इंडिया लाया देशनी अंदर दुनियान के तुक आओ अँभए अमार तमे तम होई तमार उद्योक स्थाप उत्थाप बने आ बनाजो onlar उद्योक स्थाप्तम्ही अपडेशनी स्थापो आओ भी पारप नियंदर स्थापो जोटा का एप डिया अइस फुबिएल करो तो मुद्रा योद्न माथी लॉन लो युवानों सद्धर थाओ मित्रों सित्य लाग EPS ना एकाउंट आवर से खुल्या अवेट जे लोको धंदो आथो पहली वक्त आपकोलाईयू होई सित्य लाग लोको माँ सित्य लाग लोको ना बेंट ना एकाउंट इंदार नव वेवहार तो यो मतलब ये नवी रोजगरी मली नव धंदो मेले नवा काम करता थेया मित्रो देशन इंदर अब एपडियाय ब देश्न नियंदर उद्ध्योग चालू करशे। तो इस टेक्नोलोजी त्याथी लढ़िणे आउशे। टेक्नोलोजी लढ़िणे आवे। आपनी पाय स्कील पावर छे है। आपनी पासे टैलेंट छे। आपड़ा युवान ओनो टेलेंट अमेरिकानी अंदर अपराईजे मित्र स्टेंडब स्टाटप सूचे स्टेंडब स्टाटप मने खबर जेंगे उज़ारे सांसद अदोने तेरे संसद नी अंदर में बेवखत प्रष्ण राहीज किरो थे मैं ये वक्ते कहिऊ तू कि मारो डियार्डियोनो साइन्टिस्ट मारो विज्यानिक शंशोधन करे जे अने इस शंशोधन देशने मिल्ट्री माटे करे जे मिल्ट्री माटे करेलू संशोधन देश माटे देलू संशोधन जे आँ संशोद्र नाई जारे पेटरंट लेवा माटे जाई छे ने त्रानाक वर्ज जेवो लामबो समय लागे मोटो खर्च लागे त्या आ सुधी मा तो ए संशोद्र विश्वनों कोई ने कोई साइंटिस्ट पूता नामे करीले यह आपड़ा नामे रिष्ट्र ना थाए प ना थाए अड़ले में कायों कि आप पेटरंट सिस्टेम बदल वी जोई है मित्रो सरकार नरेंद्र मोदी नी बनी ने भारती जंता पाड़ी नी बनी ने एज वर्ष्टे निर नहीं थे ओ नरेंद्र मोदी एक मारो देश ना कोई साइंटिस्ट संशोदन करे ने तो एक व युवानोने रोजगारी त्यारे मले युवानोने आवक त्यारे उभी थावाई विश्वना लोकोये दंदो नाकवा माटे आउसे ने एमा एंजिनियर तरीके आपणो युवान काम करते होसे ने आपणे तो सूर्ति लोको छी है आम दंदो जोन करी नाखिये छे के नहीं आपने एंजिनेरिंग उद्योग चे में एक वखात राजकोट नो आखा विश्वनी अंदार साथी मोटो एंजिनेरिंग उद्योग ए राजकोट नी अंदा आपड़ी रेल्वे आपड़ा एरोप्लेन आ बधाय लोको स्पेर पार्ट विदेश्थी मगावे अटले में एक वखात गयू रेल्वे मंत्री ने सुरेश प्रभू रेल्वे मंत्री एता तमारे जे स्पेर पाट जो एन मारा एंजिनेरों बनाई दे मारा उद्योग बनाई दे राजकोट नो ए एंजिनेरिंग स्पेर पाट बनाई विदेश मा वे चे अथ्वा तो सिंकरीन आया बनावे और तमी एने डोडा डबल बावे लियो छो एना करता तमे सिद्धा हैती खरीदोने में सेमिनार करेऊ इस सेमिनार करेऊ एनू मोटिवेशन थयू एने खबर पड़ी रेलवे ना अधिकारिवोने रेलवे नी कंपनीवोने नरेंदर भाए त्या दी सु आपणा एनजिनीरिंग उत्योगोना स्पेर पटवलानू 25 त्रिष्ट का वधार भावे माल सप्लाई थैरेव छे वीजन आने केवाई सु करीरे आचों पूछे चे ने अमे आ करीरे आची तमे विदेश्ति लाववानू करता दा मलाई खावाना कारिक्रमों करता दा अमे ये करिये जिये मारो स्टार्ट अप युवान युआ पेदा करे ने इपेदा करेली एंजिनीरिंग प्रोडाक्ट मारी सरकार्नी कंपनी खरीदी रही जी मित्रों मुद्रा योज्तिना माध्यम्ति युवानों ने लौन मले देश्णों विकास डेवलोप्ट कंट्री ये था गाम मोटो माने सब्ड़े को ने कहये आर्थिक रित्ते सुखी होयाई सम्रुद्ध होयाई थोडू डाप मण होयाई ये वाद वेलो को सामभलता होयाई पन साम्भलेत कारे येमा आर्थिक सद्धर होव जरूरी चीए पेलो पार पी पेलो पाराच नका नाना कि देश ने साच अतनी अंदार विश्वनी महासत्ता बनावा तरफ आपने आगल ली जवे जवे तो सु करू पर से अमधी तमारा मधी कितले लोको अमेरिका गया आश अमेरिका ना मेन हटन नी अंदार थ्री लेयर मेट्रो तमारा ये बुलेट्र नो विरोध करे चेंगे ये और ये खबर न थी विकास कोने के वाईने विकास निसुए असर्तती होई जे थ्री लेयर मेट्रो 100 वर्ष पेला अमेरिका ये मेन हटन नी इंदार लगा वी ती आखा अमेरिका नी इंदार फोर्ट्रेक रोड अमेरिका ये 700 वर्ष पहला बनाए वाहता 100 वर्ष सुधी ये आवकनी बचत थाई देश दुनियामा चेरिटी करतो रहो आयू तो विक्सावतो रहो दुनिया पर दादा गिरी करतो रहो ड्यावलोप्ट कंट्री बनीने रहो कोईपन देश ने ड्यावलोप्ट कंट्री विक्सित देश बनवा माटे इंफ्रास्ट्रक्चर आवश्याक छे कईव इंफ्रास्ट्रक्चर तो के रोड इंफ्रास्ट्रक्चर रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर एरपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट पेला सुहतु तेर चवुतनी अंदार डोड लाग करोड रुपया इंफ्रास्ट्रक्चर पाचल वप्रादा था देश ने आवर्शक्ता अनुसार प्राबर समझ्यो आपना देश ने आवर्शक्ता देश नी जरुरियात मुझब रोड रेल्वे एरपोर्ड जो आपने बनावा होए तो आपने 50 लाग करोड नी जरुर चे पच्चास दाग करोड नी आपने जरुर चे अवे दर वर्षे दोण करोड रुपया आनि पाचल वप्रादा था अटे दोड टरकाना दरे बे टरकाना दरे मोंगवारी वत्ती धी आवर्शे 50 लाग करोड नी डिमांड चे आवता वर्षे 52 लाग थ जाए ने अना पजिद जरूरियातने 50 वर्षे पन आपने आम भी न शक्के देश कदी द्याओं लॉफ्ट कंट्री नो बनी शके और नार्यांद्रबाय के यू आग खर्च वधाए इंफ्रास्ट्रक्चर पाचा आवक्ते चो लाग करोड उप्यानों खर्च अमरू मैंचे आगामी बे वर्ष ने चो आट अने 10 लाग करोड प्रती वर्ष इंफ्रास्ट्रक्चर पाचा लग प्राए अने आ इंफ्रास्ट्रक्चर पाचा खर्च करवानू परिणाम सु है विए पेला नेश्टल हाइवे बार किलोमेटर परड़े बनता था अध्यरे एट्टाविश किलोमेटर परड़े मारू मंत्राली ऐख आ वर्षदय में टारगेट कीरो पर्ड़े 45 किलोमेटर नेश्टल हाइवे बना वाच्छी एट किलोमेटर नेश्टल हाइवे बनाविए श्यरे अटले अमारे 10 करोड रुपयानों खर्च थाई छे मित्रे एजरिते मुशिपिंग मां मिनिस्टर्अपन चू दरैया नो पन मंत्री चू. दर्वर्षे पौट पाचर्ण बंदरों पाचर्ण बंदरों नो विखास दर माइनस माँ चलतो तो बंदरों उपेक्षि दतां चाह देश नो निव टका कारगो इंपोर्ट थतो होई उपेक्षी तता जा देश नो नेव टका कार्गो इंपोर्ट थता होई ए बंदरों नो विखास दर माइनस मां आग कॉंग्रेस ना मित्रों ने छाती फाड़ी ने गमे त्यारे कोई नी साथे टोकिंग थाई तो के जो सुरत बंदरों ना किनारप पर आवेलू शाहर छे वी अम आतर ऐग्यार थी तीर ऐग्यार बार्तिये शाहर थाण वर्षिनि जैंदर 1100ं किलोमिट्र नवी रैलवे लाइन practiced परिणाम आपने फाइदाव थाई रहा चे ठेहरो निंदर अमरूत योजना स्मार्ट सिटी डावलोप्मेंट तमें जात्या शेयर निंदर जोशो त्या तमने डावलोप्मेंट डेखाई रहा चे अवे आप बदा पैसा आएवा क्या थी कान पकडवानों वारो अत्यार आये वाचे बढ़ालों हमें चो करोड रुपिया वक्ते नके किरूचे चो लाग करोड रुपिया इंफ्रास्टर्टर पाचल वापरवाचे क्या थी अःवा पैसा आमें बे अक्तराश्च लीत हे अंधाना नम श्यूंत कर रोट बेलों co द स्शाम्या कंपनी नुझे थाउई थाई मारा गजवामा सुआवेज आना लेखा जोखा चा आना इसाबो थता था अन एटला माटे देश निंदर व्यापक प्रस्टाचा पोलीसी पेरालाइसीज पोरी पोलीसी पेरालाइसीज प्रस्टाचार नी मुक्ति माटे अमेशू करियो वैवत पारदर्शक करियो पेला टेंडर नी इंदर लागता अवलकतान टेंडर मलता दा बिजा कोई सारा कोलेटी वर्क करे चे एनी कंपनी नी लाइकाज सूचे एनू वर्थ सूचे नतु जोवातु मात्र जोवातु तो कोननी बला माण छे नरेंद्र बाएकि दू पुले त्यारे खवर पड़े दोस्तो दस विश्विष्ट का टेंडर बिलो मड़े आववा चे दस दस विश्विष्ट का एबव जता दा एमाती पैसा बच्या जे वित्रो सामाजित न्याई गमे के न गमे दिकरा दिकरी नापड़े बनायवा होई मेनत करी होई लागव गवालाने नोकरी नती मलती एत्यारे मेरिट वालाने नोकरी मले चे प्रवेश्विष्पततिनी अंदार मेरिटना आधारे गुजरात प्रवेश्वापे चे देश निंदर पन मेरिटना आधारे प्रवेश्विष्व मले चे पेला लागवगना आधारे प्रवेश्विष मंसुप बाइ निर्मामा धाखळ कर दिये नहां उसाना खेरवाज अपड़ाउन करे लागवाग ना जमना गया मीत्र हो शरकार करवन वह ओग द आघ तमें सूछ रिऊ पूचिनां लोगों ने जवाब आ चे creatorत्षक वईवट करें हों थे बीजा चैङा वं मंहें आख्षेप करें न हमारण पर पायाकर राइले हाने आक्षेप नहां है मित्र कॉंसिट्यूशनल बोडी सीए जी केक ना एहवाल पार्लामेंट ना फ्लोर उपर आवे अमने अमने के तम पार्लामेंट चालो सरकार्नी जवाब दरी पार्लामेंट चालो आदी विजुए संसत नथी चालती क्यारे कॉंग्रेसनलोगों भुली जाई जी अक्षे पोर नोता लगावता अने एटलामेंट जैल मा जाओ पड़तो होतों एनी सरकार हती यहाज तपास करती एजंसी वह एनी हती यहना मंत्रि ओ जैल मा जता आता मित्रों नरेंदर मोधी नो एक मंत्री ने जैलनी मा जबानो वारों नती है ओ सबरे छोब अगे साथ वागे अमारे इसा बाप्पों पड़तो होई छे क्यारें बॉश्रूम मा गया होई ने तो मोबाइल साथ लई ने जो उपड़े क्या रे प्यम्मों प्यम्मों मती फोन आवे सवन पॉर्मा साइब तो वेला जागे मित्र आग कमिंटमेंट साथे काम थे रही उचे ने एतना माटे जनता 9 किलोमिटर ना रोडशो नी अंदर 9 किलोमिटर नो रोडशो आजे अगली बार मोधी सरकार चालतु तू चार वर्ष पची कदाच कोंग्रेस ना मित्रों कोंग्रेस ना आगेवानो सरकार्नी टिका करता हाशे जनता सरकार्नी सराहना करी रहे छे आमारू कमिटमेंट छे ये वालो को त्यार रूले निकला छे नर्यंद्र मोदी नोट बंदी लायो वे नी जिन तारो एक्टियो रूप्यो खोटो थियो भाई एक रूप्यो जनो खोटो नो थियो होए बदारे नेवी करंसी मली गए होए नर्यंद्र मोदी नोट बंदी लायो मोधी GST लाएवा वे यवा लोको GST मोधी लाएवा तेतारी जिनकी नेंदर कोई दिवर GST नुँ रिटन फाइल गर्योजे खरू पोते पोतारी जिनकी नेंदर रिटन फाइल लो करना लोको अध्यार GST ने डिमोनिटाइजेशन मित्रो आई ये वा निर्णे ओचे आपने बजेट 21 लाग करोण माथी 50 लाग करोण सुधी ले जोव वर्षे ने तो देश नी आवक वधार्वी जोशे देश नी आवक वधार्वा माटे आम कोई मोटव ओपरेशन करवानों होई ने तो पहरा डाइबीटिश कंट्रोल करें पची बीपी कंट्रोल करें आवसे कंट्रोल था आए पची मेजर सरजरी थाई ने देश ना अर्थत तंतरलने मेजर सरजरी करवानी आवशक्त हा दि अरे बग जी एस्टी ने डिमोनेटाइजेशन जीएस्टी नी वाद करना लोको अतियर जी विरोध करे छे सन्मानिय मन्मोन सिंग्जी 1991 नी अंदर सन्मानिय पीवी नर्सिमा रावनी सरकार नी अंदर एफ फैनांस मिनिस्टर था अन ए वक्ते एमने पार्लामेंडा फ्लोर उपर किदू छे के देश्ट इंदर जीएस्टी नू इंप्लिमेंडेशन थावो जुई अवे ये ने किदेली वाद छे दस वर सुधी प्रदान मंद्री रहा ये नई करीशे क्या सुखान नई करीशे क्या दर एक लोको ने आगली चुटनी जीतवी होई ने विश्वन इंदर एक सो पचास देशों इंदर जीएस्टी नू इंप्लिमेंडेशन छे डेवलोंट कंट्री जे विश्वित देशों छे त्या पन जीएस्टी नू इंप्लिमेंटेशन थाई ने त्यारे शरुआत ने अंदर चे मुश्किली हो पड़े ये मुश्किली हो एवडी होई एना थी लईने गेतलाग देशों निंदर सरकार गई रूलिंग पार्टी नी सरकार गई अटली आलोको डर्ता जाखायारों आपणे या निरनी करबा जाई अन्पनी सरकार पछी जाई तो आपणी सरकार फरीणनों आवे तो मित्रो वील होई ने आई आमना बहुत सारी वाद करी कि बैस सरकार्मा वील चे नरेंद्र मोदी वील्थी काम करी रहा चे यहामने नेशन फस्ट गेड़ो चे अन भार्ती जन्ता पार्टी जरसंता मावे चे ने नेशन फस्ट दल पथी व्यक्ती अमारत्य तीजाक्र में हो चे देशना हित्मा अर्थतंत्र इने सुधेटर करूँ आवर्शक्षे देशनी आवक बधारिवे आवर्शक्षे अन येटला माटे बे मोटा एकोनोमिक रिफों डी मोनिटाइजेशन अन्ने जी अस्टी लागा डी मोनिटाइजेशन देशन अर्थतंत्र इने तासिर अपने इंतरनेशनल मोनिटरी फन्नी रैंकिंग लेवु पड़े अग मारे ने तो इस अमे मेका पक है आदर्स्तिति जोवे ने तो एउग कहे कि आ देश ने लोन ने अन्नों आपाई आनो GDP ग्रोथ डाउन थे रहे हो छे आ देश नो इंफ्रास्ट्रक्टर डेवलोप्मेंट पाचलनों खर्च ओछो थे रहे हो छे आ क्या थी आपने लोन तो अपसुतो भरपाई क्या थी करसे आ लोको जोता हो है एने दुरस्त करवा माटे आपने नोट बंदी लाएवा नोट बंदी पचिनू स्टेप GST लाएवा मित्रों GST दी सूप हाईदा थे रहे हो छे मित्रों देश नी इंदर GST लावानी आवर्शक्ता सुखान थाई आद द्यावडा मुटा देश नी इंदर दर वर्षे बे करोड लोको विदेश प्रवासे जाई जाई सववा करोड कार नूँ व्यचान था आई अने 10 लाख थी वधारे आवक नू रिटरन फाइल करता हो आई एवा मात्र सरकारी नोकरियात ने बाद करो तो मात्र 25 लाख लोको जो होई 25 लाख लोको तुमने टेक्स भरे और पजी सरकार पासे आपने अप्यक्षा राखिये तो कदी पूरू न था आई देश ने डेवलोट कंट्री बना होई तो नो बरारी शक्ये वित्रवाज GST आपने लाइवाने एना परिणाम सुआयो आपने तया 2015 Maple लोको टेक्स भेर रहता आ वर्षे साथ करोड लोको टेक्स भेर थे गया साथ करोड लोको टेक्स भेर थे गया और ना तीची सिद्धा करवे रहता था ये मित्रो दस लाख करोड रुपया थे गया देश नी आवक वधी रही छे देश नी आवक एटला माटे आपड़े वधारी रहा छे देश नी आवक वधे ने मित्रवाद देश ना 4000 किलोमिटार चीन साथे नी सरद छे हिमालियन रेंज छे हिमालाई 300 किलोमिटर पोडो छे चार हजार किलोमेटर लामो छे थोड़ा दिवस पहला हुँ मित्रों सियासीन ग्लेसियर गयो हतो माइनस रिष्ट डिगरी टेमपरेचर हतों माइनस रिष्ट डिगरी टेमपरेचर हुँ हेलिकोप्डर मादी उत्रों बेकलाक अपड़ा सैनी को साथे वादचित करी मनेव थन्तों तुक तर्तज हैरिकोप्डर अहीं थी उपड़ी जाए तो सारू छुस्वाट अमारता ठंडा पवनो मोटी मोटी हिमालाईनी पहडियो तिया आपला सैनी को आ देशनी सिवा करी रहा चे मित्रों त्या डॉक्टर रिपोट एउ किया चे कि 6 महीना नोकरी करे तो बे वर्श आईश। अईश्र कटी जाए तम एउ मानो चे 25,000 रुपयाना पगार माटे तिया काम करी रहा चे 25,000 ना पगार माटे काम नधी करता मित्रों यह गमे त्या कमाई ले मात्रु भुमिनी रक्षा माटे इत्या खड़ा छे अने इत्या खड़ा छे एटला माटे देश सलामाद छे त्या सुधी रस्ता पमोचाडवा जो रस्तानों इंस्पेक्शन करवा माटे गएवातो त्या सुधी देशनी आजादीना सित्केर वर्षे आपने तकाव रस्ता आप पहाडियो निंदर बाँदि नती श क्या आयू दो खरिद्वा छे आपने पासे अधोनिक आयू धोनो तोटो छे आयू दो खरिद्वा माटे आपने पैसानी आवश्कता छे अपनों सैनिक तेया खड़ो हुएने यंने पहरवा मातने कपडा ए प्रकार ना साधनो ए प्रकार नो वेएर्स आपने आपना सैनिक ने आपपछे यह ला मातने देश ने मीट्रीनों बज़ेट वधार हुँचे देश ने इंदर इंफ्रास्ट्रक्चर उभू गरूँचे देश ने इंदर बुलेट ट्रेन धोडवी जे परले कॉंग्रेस वाला हंगर लोकोंने बोजर मलू जोई विवाद करे अपने वांदो ना होई शके देश ने इंदर बुलेट ट्रेन आ देश ने इंदर नहीं आवे तो बलत गाड़ा पाचा चोडवा ना शरुवाद करे अपने विकास आवशक चे अने विकास ये मात्रा रोड पाणी लाइक नथी विकास ये देश ना डिफेंस देश ने महासत्ता बनावा माटे आवशक चे अने एतला माटे दोस्तों इस सैनिको साथ ये मुवाद करतो तो ने मने एक वाद करीती मारे इस सैनिको नो संदेश आपना सुधी पहुच आड़ोची मने के साइव आ विश माइनस डिगरी टेमपरेचर निंदर अमे देश नी रख्यावाली करशो सरहत नी तमे चिंता नहीं करता ये में करी लेशो आन नरेहंदर मोदी देश ना वड़ा परदानरे नेनु तम ध्यांदाग जोईत्ता में करचे दोस्तु इच्छे ने अटले आमने जे सगवर्त आओ थाई रेचे ने डोकालाम उपार चिन नो डोलो फरे मित्रो चिन जेवा देशे पाछा पोबारा भणवा पड़े आ न ना निवाद नती बित्रो विश्वना कट्लाई देशों निंदार भारत नू प्रतिनी दीत्व करवानू मने मोको मेले ओछी ओमना थोड़ा दिवस पेला आपरिकाना केटलाक देशों मा गयो होतो त्या थिया आविने पैसिपिक आइलेंड कंट्री निंदर गयो होतो पै नासरद किया शरकार नी शहाई रेने गयोत त्यारे मीत्रों त्याना देशों है कि मने वात करी त्याना संसत भवन निंदर हों गयो संसत भवन निन दर बार चाइना एड चाइना सहकार थी एनु संसत भवन बने लो हतू एने कई हो के चाइना ही आमरों संसत भवन बले बांदि दिदू United Nation निंदर हमें कायम माटे नरेंद्र मोदी देशना प्रधान मंदरी बन्याँ पच्छी United Nation निंदर में भारत ने सपोर्ट करिये चिये भारत कहे त्या मत आपिये चिये मित्रो विश्वनी United Nation ने जूरि निंदर हिंदुस्ताना जर्ज-हिंदुस्ताने नकी केरेला जर्ज बेसवडा निंदर पार सपल थायूँचे विदेश नींदर आपनी ये शाग दनीचे देश कैरिते बद्लीरे ओचे चार गर्ष्ट नींदर देश नींदर सु थायू मित्रो देश नो GDP ग्रोथ घरेलू सकल उत्पादन GDP ग्रोथ अटले सु देश नींदर गोईपण प्रकार नू उत्पादन थायू तमें वेपार करोंने तो वेपार थी तमालो अर्थो परजन थायू GDP ग्रोथ नींदर गणाई गाम नाव शहर नींदर पाथा नू पाथरी ने शाग बाजी वेच तो कोई व्यक्ती शाग बाजी नू वेपार करे ये ना तेनी आवक्त आयू येने GDP ग्रोथ केवाई मित्रों एकला माटे देश नू GDP ग्रोथ एद दर वर्षे गया 2013-196.4 टका हतो त्रण मेना पेला देश नू GDP ग्रोथ 60 टकाचे चाइना नू GDP ग्रोथ 65 टकाचे GDP ग्रोथ अटले देश नू कुल सकल घरे रूँ उत्पाद GDP ग्रोथ वदे ववबण देश नू GDP ग्रोथ वधे देश सधर बनतो जाए देश ने अंदर संपती नू सर्जन धतो जाए मित्रों संपती नू सर्जन थाई दोज सर्जन थेली संपती माथी सरकार्णी टेक्स वदे सर्जन थेली संपती माथी टेक्स सरकार्णी तिजोरी मावे यह माथी सोस्यल सर्विसीज आपने देशना नागरिकों माटे उपलब्द करी शक्के मित्रो हिंदुस्तान अत्यारे विश्वना सवती वधारे GDP growth पेकी नो एक, GDP growth कर्तो कंटी बनी जिग्लोच अवे महत्मनो मुदो आवे चे, रिटेल फुगावानो दार रिटेल फुगावानो दार अटले, दर वर्षे, 9.4 टकाना दरे फुगावा वत्तो तो फुगावा वदे, अटले रूप्यो नानो थाए फुगावदेर ले वस्तु मोंगी थाई आपने जे GST, डी मोनेटाइजेशन सारो वईवड करियो ने गुड गवर्नेंस आपने आपने जे करियो छे या करियो छे आपने एक विकास नो पाक छे देश मां सारो वईवड करवानू चालो करियो आटले के 9.4 टका दी गटीने 6.6 टका थेव भुगावानू दर खाईट्यो टेक्स रेवड्यू विकास दार सर्माजी आविशे ने सारे वियरते समझी शक्षे टेक्स रेवड्यू विकास दर अटले दर वर्षे आपनो जे टेक्स आउतो तो ये टेक्स वत्तो तो 9.9 टका ना विकास दर एड़े आवक्ते 100 प्यानो टेक्स आयो तो आवत्ती वक्ते सरकार नी 30 वरीमा नौ 109 रुप्या टेक्स आवतो तो आपड़ी सरकार आवी आवदाग निरड़ें के रिया कितला बाकोरा गूर्या आ वर्षे आपड़ा टेक्स रेवन्यानो विकास दर बाट्र का थेग चार बाट्र का अपड़ा विकास दर आवक्ते आवक्त डिमोनेटाइजिशन जी एस्टी पेला नी वाद करू जो ये ना देश खर्च केटलो करे छे देश खर्च करे अने तमारी आवक होई एना खर्च वच्चे नो तफावत होई आदर स्थिती ये वे जे के ये फिस्कल डिपिसीट डावलोंट कांट्र कांट्री नी ये अन्दार 2.5 टका नी आजो बजू होवी जोई ये आदर स्थिती ना अर्था तंत्र नी आदर्श ती दिक्किवाई मित्रो फिस्कल डिपिसीट विरासत्मा मलीती पांट्र का गडती गडती आपडे तन्ड पोईंट तन्ट का इलावी दिदी जे आवता वर्षे आपडे 2.5 टका ना दरे फिस्कल डिपिसीट डिपिसीट ने ले जेशु वि राजन विकास दर आप बदाई पैसा में किदो ने इंफ्रास्ट्रेक्टर डेवलोप्मेंट अपने कई रिते वधारी शक्या भाई बेजार तेर चवुत ने अंदार आ राज्यने बस सो पचास करोड डुपिया मल्याता नेश्टल हाईवे बांदवा मल्या आ वर्षे तोन अजार पांसो करोड डुपिया मल्याचे नेश्टल हाईवे बांदवा मल्या पाइसा आप पाइसा आपड़े जीस्टी तो अत्यारे लाएवा यह परिणाम तो हवे आउसे आपड़ी करकस दर आपड़ो प्लानिंग आपड़ो गुट गवर्नांस आपड़े जे करिऊ छे ने मित्रवाज सरकारावी गुट गवर्नांस थी काम चालू करिऊ ने आपड़ो खर्चनों विकास दर एक गट्री गयो अटले आपड़े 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 सरकार चलावा में 100 रुपयानों खर्था आए तो हवे पचिनावर से 106 रुपयानों खर्था से 110 रुपयानों खर्थावानों तो एमा घटाड़ो थेयो मित्रो आने गुड गवर्नांस केवाई आ गुड गवर्नांस ना माध्यम थी आपड़े देश ने एक आदर्श अर्थतंत्र पुरू पाईड़ो थे अपड़े देश माधी विए पी कल्चार नर्यनरवाई गिदू बद्दा आज आ माधनी वडा भाशन करेच आ माधनी पा लेन नहीं जाओ, सरकारी बंगला निंदर नहीं रहो, हुँ मेट्रो में मुसाफरी गरीश, उपगार नहीं लहो, अब दै बाशन करीश सत्ता माई वाता, हुँ सीक्यूरूटी नहीं लहो, अब एत्यारे सौधी वदारे पगार, यहना धारा सब्यो लिया छे, लाल बत्ती नहीं, आम नागरिक जाए, यह मनसुप लिजाए, वी आईपी कल्चार आपने देश नियंदर थी नाबुद किरू, देश तो दरेक नागरिक समान डिते, पोता नी आइडेंडिटी बतावी शक्ये, समान डिते यहनी साथे व्यवहार थाए, यह अप्यक्षा साथे नर्यंदर बाई एक नव रास इंद्यों छे, मित्रों सुप बदलाईव चार वर्ष्ण नियंदर, वी आईपी कल्चर बदलाईव, विजुसु बदलाईव, पाकिस्तन ने गोटन ये पाड़ दिदू छे के नहीं, मिया प्रश्ण पुझोर ले तम्मेर त्यार मान सुप बदलाईव, पाकिस्तन ने अमना सप्लाई बन करती दिदू छे, मित्रों जारे आग भुझावनी होई ने, त्यारे आग भड़को थती होई जी, वो थोड़ा समय पहला स्री नगर जही नाएव चुमन खबर छे, स्री नगर जमू कश्मिन ने अंदार जे चाली रह पाकिस्तन ने अमना सप्लाई बन करती दिज, यहने कवर पड़ी गए जर्शेर ले वदेर आई जर्शे, एक हो यहशी पंचाशी नो वारो पड़ी गए होचे, चार छो महिना मा विडी विडी ने पूरा करवानों कारेक्रम चाली रहे होचे, आब बदलाईव उचे, यह पाकिस्तान तरन चार दिवस पेला तमें चापामा मा वाचे उशे, एक बार आपनी तरफ मोटर मारो करे चे ने, मोटर मारो, आपने त्या कदाज एक जवान शाहित थाए चे, तो हामे आपने आट-दस ने विणी ले यह चे मित्रो, आए देश चे, आए ने तरुत्वा जे पेला मान अत्यार मां बदल चे, पेला निवेदनों थता दा, अत्यारे सर्जिकल स्ट्राइक जवा एक्षनों आवेच, मित्रो आदेश नो जवान, बदलायू सू, मित्रो आदेश नो जवान, आदेश ना प्रदान मंद्री ने इच्छा शक्ती थी, वारमवार वागी हंदुस्तान थी उड़ेच, पाकिस्तान मां रडार मां ना आवे, एवी टेक्नोलोजी वाला हेलिकोप्टर थी उड़ेच, चार स्थान पार, आंतकवादी अड़्डाने टार्गेट बनावेच, चार वागया सुधी ओप्रेशन चालेच, रातरे बार वागया थी चार वागया सुधी, पाकिस्तान उक्किपाइड कश्मीन यंदार, नथी टेलीफोन चालता, नथी मोबाइल चालता, नथी इलेक्टरिस सिटी क्याई, एवी प्रकार मुँ वातावरान हिंदुस्तान मा बेरसी ने आपणी टेक्नोलोजी ना माध्यम थीत्या चार वागया ओप्रेशन पुरू करीने, आपणा जाबाद जवानों हिंदुस्तान ने दर परतावे चे, ओप्रेशन नो निरिक्षन देश्टमों प्रधान मंत्री रात्रे 11 वागया दी 4 वागा सुधी पाणी पिदावगार प्रधान मंत्री निवास्तिन दर बेसी ने निरिक्षन करे चे, जारे ने संदेशों मले चे, सब सलामात जवानों हिंदुस्तान ने दर परतावी गया चे, आंतक वादी ओनी लोथो डड़ी गई चे, त्यारे नरेंद्र मोधी पाणी नो पुटडों गले उतारे चे, सहुरे 9 वागे 10 वागे पची, दुनिया पाकिस्तान ने समाजर आपे चे कि तमारें त्या हिंदुस्तान ना जवानों हिंदुस्तान नी मिल्ट्रिय और सर्चिकल श्टाइक करी चे, हां जोजी पाकिस्तान दकी नती करी शब्तू एनी मिल्ट्री वाला के एक नोकू निवेदन आपे छे एनी सरकार के एक जुदू निवेदन आपे छे एना डिफेंस मिनिस्टर के एक जुदू निवेदन आपे छे आयां कोण आवी ने फफ़डाटी बोलाई गयू खोड आये ने लाशोनी लोथो डाले गयो ए वर्त्य दी पाज वागासुदी पाकिस्तान ने खावर पड़ती नदी गोतिया गरेजे मित्रो ए इच्छा शक्ती वालो नेत्रुत्वा देशने मल्यो ए नेत्रुत्वन आधारे आपने जे बदल जोयो ये बदल सर्जिकल स्ठाइक ना रुप मह देशे जोयो में देशने अंदर घणू बदलायो मैं वीश्मी में एक वीटर उपार एक पंक्ती शेर करी हैती एक व्यक्ती भणो गण्यो जे पोताना वतन थी दूर गयो जे नौकरी दन दो बार करी रहे जे वतन नी अंदर पोताना माता पिता रहे जे अने माता पिता नो पत्र आवे जे ने ये पत्र नी अंदर रहे कह जे कि वो रो पड़ा आज और वो पड़ा आज मा का ख़त पड़का क्या पड़ा उसमें जिसमें लिखा था अब तो गाव आया करना बेटा उसकी माता ने लिखा था अब तो गाव आया करना बेटा विजेपी की सरकार में सडके पक्की हो गई है सड़के पक्की हो गए है और बिजली भी नहीं जाती है अभी गाव में बिजली भी नहीं जाती है बेटा आप गाव में आए आपकी पत्नी को साथ में लेके आए बहुको भी लाना बेटा अब सोचाले भी पक्का हो गया है यह देश में बदल रहा है मित्रों देश बदल र हो रहा है और इसलिए हम सब लोग साथ में मिलके देश में जो बदलाव हो रहा है वो महसुस करें महसुस करके बदलाव को अपने पड़ोसियों अपने दोस्तों और अपने इधर उदर रहने वाले लोगों को और जो खास करके नरेंद्र मोदी की टिका कर रहे वो लोग को आप धिलिन कराए कि देश में क्या हो रहा है देश कैसे बदल रहा है देश में क्या बदलाव हुआ है क्या था क्या हुआ है मित्रों मैंने कोशिश किया है कि मैं आपके सामने विश्य रखू जिससे हमारा कारकरता जंता के बीच प्रधान मंत्री जी की चार साल की अमारी सरकार की चार साल की उपलब्दिया जनता को बताए और जनता जनारतन को मैंसुस कराए होई देश से आज मैंने विशे रखाए देट मित्रों ने जड़क्ती पोदानुस्तान लेवाविनन्दी करूचो इससे पूर के ये अंधेरा और गहन हो एक और व्यक्ति जो आजीवन उस अंधेरे में जिया जिसको उपेक्षा कहते हैं अनादर कहते हैं अबहेलना कहते हैं और जानते हैं वो कहां थे पाच विभिन देशों में कभी सुना किसी को अपने देश से प्रेम करने के लिए वे देशों के नियायाले के कट घरे में खड़ा किया गया हो पहला मुकदबा लंदन में दूसरा फ्रांस में जहां सबुद से जहलाग लगा कर फ्रांस की भूमी पे गया था तीसरा हॉलेंड में चौथा जर्मनी के पास एक छोटा सा देश इस्पेंग को छूता हुआ लेकिन कुछ दिरों वाद छोड़ गया गया और छटा भारत मे गांधी हंत्या के अभियोग में जहां वो आदर सहीड अभिमार सहीड निर्दोष पाया गया और मुक्द गया इन तमाव स्थानों पर जाकर वहां के वाचना ले वहां के मिस्तकाले वहां के नयायाले वहां के अफले कागार वहां से मूल सामिक्री जुटा कर मिछले पाच वर्षों में एक मुस्तक तयार की जो सावत करके जीवन के पाच अभयोगों पर आधारित है पहला इंग्लेंड, दूसरा जर्मनी, तीसरा फ्रांस, चौता हॉलेंड और पात्वा अपने ही देश में जहां उसे कोई विश्ट में किसी पर इतने देशों में मुकत्मा नहीं चलाया गया दोश क्योंकि स्वधेश के लिए जीने मरने को तयार था किसी को इससे पूर दो आजिवन का रावास का दंड नहीं दिया गया जिसको सुनने के बाद उसने नियायाले का धन्यवाद का यह कहते हुए कि यह जजिस तो सब भारती हैं आरिये हैं हिंदू है अकर पुनरजन में विश्वास नहीं करते तो मुझे दो आजिवन का रावास का दंड क्यों दिया पच्छिस वर्ष एक आजिवन पच्छिस वर्ष दूसरा आजिवन का उनके अपने शब थे कि I was thank the jury who gave me two life transportations into one and proved their faith in the theory of the reincarnation पुनरजन में जब तक विश्वास नहीं करते हैं तू गोरे तूने खुदी स्वहम सावित कर दिया कि तेरा Ireland कभी एरियन लेंड रहा होगा उसी पर आधारित एक छोटी सी होपचारिकता ये पहली प्रति उस पुस्तक की जब तक यहां नहीं दूँगा आज के कारिक्रम को पूरा नहीं का जाएगा क्योंकि ये पुस्तक उस व्यक्ति को दे रहा हूँ जिसके बिना यहां कोई कारिक्रम पूरा नहीं होता नाम है पूनेश मोदी अब ये कार संपन हुआ मेरी ओर से ये छोटी सी भेंग बारत माता की देश भक्तिनों कारेक्रम जी तारे मा बारतीनों जैगोस पे हाथ हुचा करीने खरीशो बारत माता की बारत माता की वन देड वन देड अब ये हूँ विनंती करूँचू आदेणियस्री अरेंद्र स्रिवास्तर जी को स्वातनतवीर सावरकर जी के जीवन के हमें मार्दसन के लिए पूरे जीवन में अब तक सावरकर पर जितनी बार जितने नगरों में और जितने विदेशों में बोला हूँ अगर सब को जोड़ा जाए तो शायद पाँच हजार खंटे से अधिक सावरकर पर बोल चुका हूँ और सबसे अधिक पूरे के एक नगर के युनिवरस्टी के कारिकरम में 180 मिनट बिना पानी पिये बिना रुके और आज आपने मेरी विवरस्टा देखी होगी 82 वरस्ट के आयुद में मुझे बीच में कहीं उठके जाना पड़ा पहले इसके लिए एक छमा प्राड़ती हूँ लेकिर आज भी अगर कहीं शरीर पर कोई चीज लगा दोगे काटने वाली तो जो लहू टपकेगा यानि सब्बूल व्यक्तितों के शिराओं की थमनियों के रक्त प्रवाह में जो लहू लावा बड़ के अभी भी पच्छड़े मार रहा है वो केवल एक ही व्यक्ति है और उसका नाम है वीर सावनकर पहले ये बतादू के ऐसे कारिक्रवों की आवश्यक्ता क्यों बती है और नहीं होगा तो देश का हाल क्या होगा कोई तो कारण है इसलिए दो चार पंतिया कविता की सुना कर और दो चार घटनाएं उनकी जीवन की सुना कर मैं कलपना कर सकता हूँ कि आधे से भी अधिक्षोता जा चुके हैं और सबका अपना अपना समय होता है विशेशकर रविवार का दिन जब एक बच्चे को आप प्रामिस करके आई है कि मार्केट ने जाओंगा दूसरे को विकी दिलाओंगा तीसरे को स्कूटी दिलाओंगा या फिल्म दिलाओंगा या 102 नाट आउट दिखाएंगे पूजे न शहीद कहें तो फिर अगर शहीदों का अप्मान और तिरस्कार होगा जो सावर्चत का होगा आजीवन पूजे न शहीद कहें तो फिर ये पंत कौन अपनाएगा तोपो के आगे मलकर छाती को कौन अड़ाएगा चूमेगा फंदा कौन चूमेगा फंदा कौन वक्ष पर कौन गोलियां खाएगा धर्थी की माटी काचदन माथे पर कौन लगाएगा मैं गली गली चौराहे पर ये प्रस्ट उठाया करता हूँ मैं अमर शहीदों का चारों यस उनके काया करता हूँ आज इवन केवल एक ही व्यक्ति से लो लगाई है, बारा वर्ष पर उसकर पहली पंक्ति लिखी थी और उसकर प्रशकार बिला था, आज ब्यासी वर्ष पर उसकर अंति पुस्तक लिखी है, जिसका हिंदी अनुवाद इसी नगर में होगा अगले दो-तीन महीने वे, ताके हर जन साबन के व्यक्ति भी जान सके, ये एक व्यक्ति जिसका पाच देशों के सर्वोच नयायाले में अभ्योग चलाया गया था, वो कौन था? चार पंक्तियां होर, जिस देश में वीरों का सम्मान नहीं होता, उस देश का दुनिया में गुरगा नहीं होता, दुरभा किसे इस देश में उन्ही वीरों को, और वीर जिसके आगे लगा हो, नाम लगा हो वीर, पूरा नाम अगर ओज और पूरे स्वर और पूरे उचारनल और पूरे उत्सा और पूरे उमंग और पूरी चेत्ना से पुखारा जाए, तो उस व्यक्तित के नाम का पूरों चारनल होगा, लगता नहीं है कि जैसे काहित्री मंत्र की गूँज हो, सो रिशी मिलकर हमाले की कंदराओं में एक बड़ा सा हवन कुंड जलाए आहुती देकर वेद की रिचाएं पर रही हो, और तवान देवत्दा उसमें कहरे हो कि यताम राश्टराए स्वाहा, यताम राश्टराए यतानल म कुर्व मांकरजी जो अपने हीजजा किसा में भूलता भला करती थी जो राश्टियर करता है, उस से बड़ा धर्ब कोई न है न होगा, आज मैं सावरकर पर केवल चार छे उनके जीवन के दर्श्वान बता हूँगा बड़े रोचक हैं बड़े रोमान चक हैं यह समरे पढ़ लिया कि वो बात्वन का था और इसने ये प्रस्ट किया और इतिहास के पन्ने पर डाले और उनको चुनौती दी और विवेका नंद के शिकागो भाश्रा के विजह में पहली पंती एक कवता के लिखी जिसकी वएसे तिलक ने केसरी में लिखा हमारे यहां साथ वर्श का बालक लगता है सार्दा का पुत्र है सरस्दी का जन्मा हुआ पुत्र है उसके हंस से निकाल कर पंक और यह कीप लिखा है साथ वर्श का बालक लेकिन जो आप पहला वेक्ती जिससे विदेशी वस्तरों की होली जला कर भुष्भर को प्रकंपित कर दिया था यह 1905 की बात है जब उन्हें फर्वूसन कालिज से निकाला गया और बाद में वेक्त लेट चले गए आज यह तबाम घट्राइम नहीं बताँगा कि उनको अंदमान भेजा गया पचास वर्श के लिए गाजीवन वाली बात रही और जहां उन्होंने साथ खुड़ा साथ की अधेरी घुप कोठरी में पहला भोजन शाब को पांच बज़े करते थे जब पीस पॉंड तेल तिन बरका निकाल लेते थे और जितनी मात्रा कब रह जाती थी उस तेल की उन्होंने पूरे जीवन भद पीस पॉंड नहीं निकाल पाए पाच फुट सार दो इंच का एक शिवाजी जैसा नेपोरिये जैसा लाल बहादर शास्री जैसा ये ऐस शाप में बढ़ा चादू है इतना बड़ा व्यक्ती लेकिन एक छोटा सा हिमाले धधक्ता हुआ जोहला बुकी उसने उस जेल की कोठ्री में बारा हजार पंतियां चार विभिन विधाओं में दिखी एक गद्र में एक पंद्र में एक नाटक एक उपन्यास एक स्वाचरित्र मेरा आजीवन का रावास कोई कलपना कर सकता है और ये लिखी कैसे बहाँ पैंसिल तो थी नहीं कलन तो थी नहीं ये लिखी कभी अपने नाखून बढ़ा कर कभी बाहर से आते हुए कोईला चुके से जुरा के कभी कीने पत्रों से राव की दिवारों पर उठकर बारा हजार पंतियां लिखना और कंठस्ट करना पहले ये देखें कंठस्ट करना जिसके चार महा काफ ये जो अब महराश की हर युनिवस्टी में लगाए गए हैं कोई कलपना कर चारों वेद भी इतनी प्रतिकूल पर स्थिद्यों में नहीं लिखे गए जितने सावरकर द्वारा चार विभिन विधाओं म मुझसे एक वर्ष बड़े हैं और अभी मैं कहीं नहीं जा रहा हम जब तक पूर्णेश भाई कहते रहेंगे कि सूरत में सावरकर का कालकरम है उस दिरन हवींद्र सरके बल चलके आएगा यहां भी केवल 12-13 वर्ष से भी रास्त पूर्णेश भाई का संपार गुआ है और 12-13 तक बलाते रहेंगे आता रहूंगा लेकिन आज जो बोलने जा रहा हूं उस पर पूरा ध्यान दे सावरकर के तिरासी वर्ष के विशे में एक शब्द भी और नहीं बोलूँगा वो इतना सर्व विदित है लगबग तेर सो से उपर पुस्तके सावरकर पर विबन किया कहा कि फ्रास जर्मनी इंग्लेंड अमेरिका और मौरिशस सावरकर पर पिएच दी और डीलेट कर चुके हैं मेरे निर्देशन में यानि कैसी विचित्र विडंबरा है कैसी जगन्न विडंबरा है कि जिस देश प्रेंग को लेकर विदेशी लोग सराहना कर रहे हैं औ उसकी अपने देश पे उससे प्रतिशों दिया जा रहा है कि स्मर्कर को कहा जा रहा है कि उससे माफ़ी मागी थी तो उसकी डिगरी लागी जो एध उनिस दो नौ में सात्वी बलिशन ली थी अभी तैक डिदेकर क्यों दबाए बैठे हो तुमसे तो माफ़ी माग चुका 1909 में एलल भी किया क्रेजिरिन लंडन से वो घड़ना भी छोड़ रहा हूँ उसके जीवन के 1926 दिन जिसके लिए एक नाम दिया था सावर करने आत्म अरपण मैंने अपना जीवन जैसा भी था दुख में पीड़ा में वेदरा में कराहते हुए कोड़े खाते हुए कोलों में जुदते हुए अपमाज सहते हुए जी लिए अब 26 दिन और ये दिन कौन से 26 दिन उस 26 दिन को भी 5 मिनट में निचोड़ दूँगा और मेरी बात सा मात हो जाएगी लेकिन ये इसलिए अनिवार ये या अवश्रक है आप लोगों के लिए सुनना क्योंकि इन 26 दिनों की ये सहन शीलता ये शौर्य गाथा ये वीर गाथा ये आद्म सवर्पन शने शने आउशदी छोड़ना दूद छोड़ना जल छोड़ना फल छोड़ना और अंतदहा ये संसार सोड़ना ये पहली फरवरी 1966 से आरंब होती है प्रेस को वलाया और कहा कि आज से मैं इस आत्मा को जो उस परम आत्मा का एक अंश है उसको समर्पित कर रहा हूँ लोगों ने कहा आप क्या समर्पित कर रहे हैं किस तरह समर्पित करेंगे कहा जैसा है संत ग्यानेशोर ने ग्यानेशोरी लिखी फिर एक गुफा में गए वहां बाहर पत्थर रख दिया सास और हवा नी बंद हो गई साथ में दिन वो पत्थर हट रपाया और तब तक ग्यानेशोर ये ग्यान का भंडार बाट कर अमर हो चुके थे उनका शव प्राफ दा जैसे कुमारिल गिरी ने जंगलों में जाके और जल्म समाधी लगा दी जैसे राम ने आयोध्या की स्तरियों में जाकर सचसिता की इस्वरती लेते हुए जल्म समाधी लगा दी और अंतता विलीव हो गई इसी तरह सवरकर ने भी अंत के 26 दिनों में पाच-छे तारीक तक तो वो औशडी और फल और दूद लेते रहे छे से पंधरा तारीक तक इनों ने शने शने क्रम से ये सारा भोजन लेना भी बंद कर दिया दिल्ली में खलबली मच गई कुछ लोगों ने खा सावरकर शने शने आत्म हद्या कर रहे है उन्होंने का नहीं आत्मा का परमात्मा को धन्यवाद सहिद उसका उपहार लोटा रहा हूँ इस प्रारत्रा के साथ के यदि मैंने अपना जीवन एक सार्थक ढंक से जिया है तो मुझे एक अफसर और देना मानव बनाना हिंदू बनाना हिंदुस्तान में मेरा जन्म करना और मुझे फिरमा की सेवा देना पंद्रा तारीख आगई अब अंतिन बचा है जल और वो 21 तारीख के बाद सावर करने जल की बूंद भी नहीं ली डाक्टर आते रहे कहते रहे शरीर में ये जीवित कैसे है ये बैक्ती पल्स रेट निल बलड प्रेशर 55 नीचे 111 उपर ये सावर करने हलके से बोल तो सकते नहीं थे स्वर जा चुका था शक्ती जा चुकी थी उर्जा जा चुकी थी अब हम 20 तारीख को आ गए हाँ उससे पहले 16 तारीख को अठल बिहार रिवाजबई राम गोपाल शाहलवाले बलराज मधोग तीन और दो वहां के व्यापारी और हाँ मिलाब के नरेंडर जो लाहोर में चलाते थे उन्हों निचार ने आकर कहा सावर कर आप किस जिद पे तुले हुए हैं और क्यों आप आत्मत्या यह यह सब जीज़ चोड़ रहे हैं जो जीवन के लिए नितान तरनिवारे हैं और शर्दी और फल और दवाईया इतना संदर उत्तर है बस उसको सुनगे आप जब अट्रल जी ने कहा कि आप तो आपकी वो पिस्तॉल जो आपने नातुरंगोड से को पहुँचाई थी ये अफ़ा उड़ाए गे थी बाद में लगा कि बिलकुल अधाल ही मैं आपका घर आपको वापस मिल गया आपके प्रॉपर्टी आपको नासिक में वापस मिल गयी आपको इतना यश मिल गया इतनी यश से हुए लोग प्रियता मिल गयी अब आप किसलिए जीवित है जीवित नहीं अब आप क्यों अपने आपको शने शने समर्पड की ओर उकेर रहे हैं ये सब देखिए अपने आपको उक्साइट कर रहे हैं सावरकर ने कहा सच्पुच अटल्ट मुझे सब कुछ मिल गया उन्होंने कहा ना आपका घर आपकी प्रापर्ट्री आपके कपड़े आपकी बिस्टल और जितनी बिलांगिंग्स थी वो सब आपको वापस मिल गई कहा एक काम करो अटल्ट अब सुने इस प्रश्ट का उतर ये 16 फरवरी 1966 में अटल्ट जी का प्रश्ट है पंबाई के सावरकर सदन में सावरकर से जब उनको 16 दिन हो चुके हैं अपनी इस आत्मार प्रक्रिया को पालते हुए कहा अटल्ट बताओ सब कुछ मिल गया मुझे मेरा क्या यही मेरी संपत्ती थी अब सब फोटके से थे किसका सावरकर से पूचे कहा अटल्ट कान में आओ बैजोर से नहीं बोल सकता कितने दुर्बल छीर हो चुके थे मगर एक जीची विशा थी एक उरजा थी अंदर उत्तर दे दू कहा अगर सत्मुच मुझे मेरा लोटा ना है तो एक बार लहोर और कराची मुझे लादो मैं कल खड़ा हो जाओंगा मैं कल खड़ा हो जाओंगा मेरी सबत्ती दुछिं गई मेरी मा की दोनों हाथ काट दिये तुमने उधर दे दिया लहोर इधर रह गया अमरस्तर उधर दे दिया सेलकोट इधर रह गया जमू उधर द दिया कराची इदर रह गया बंबाई बाके टुकड़े कर दिया तुम्ने और बाट भी है लोगों में और दो ऐसे देश हुए जो आज भी हमाराच जीना हराम किये हुए है अब 21 तारीख आर गई और सावरकर ने बरत नहीं छोड़ा 21 तारीख को अत्तिम बार दो पर संगो सुने तीन तीन मिनिट के लेकर आपके रोंटे कड़े हो जाएंगे उस व्यक्ति की शारीरिक मांसिक आत्मिक चेतना इतने की विवल इतनी छीड़ हो चुकी है मगर अंदर विचार को देखें कहा आज मेरा मन कर रहा है कि इतने दिन की बड़ी हुई शेव बनवाओं मेरे नाई को बुलाई है उनका एक बढ़ा हुआ नाई था खराम था शिपकुमार वहार को बुलाओ पवार शिपकुमार पवार जब उसे आया उसे बुलाया तो कहा अच्छी तरह से एक शेव बना लेकिन पहचान ले तू कि तू कौन है मेरी द्रश्टी में सुने इस प्रसं किया कि मुझे क्या कहने वाले है जब अटल जी को चुप कर दिया ये कहके कि मेरा लाहोर और कराची लादो मुझे क्या कहेंगे कहने जगे तू अपने आख को छोटा मल्था मच पवार तुस्से बड़ा वीर कोई पैदा नहीं हुआ वो बहुचा का विस्मित चकित क्या क रहें कहते हैं तू पहला व्यक्ति है बेरे जीवन में जिसके हाथ में शस्त्र देखकर मैं गर्दन पिका देता हूं कि ले शेव बना ले मेरी एक व्यक्ति दुनिया में नहीं पैदा हुआ जिसके हाथ में शस्त्र देखके मैंने गर्दन जुगाई हूँ तेरे आगे लावीर है जबके वीर मेरे नाम के आगे लगा जाता है तो वो वीर है जिसको वीर सावर कर वीर कह रहा है वो रोपड़ा और चला गया अब आगई बाइस तारीर तीन दिन और शेश पहले ही कह दिया था 26 फर्वरी को सुभे 11 बच के 11 मिनट से पहले मुझे यमराज या चित मैं मालूम है इस संसार से विदाई लेने का अब किसको बुलाना है किसे मिल रहा है कहा एक बार मेरे दरजी को माई टेलर मास्टर और वो उस सब्वे का खांड लेकर भे उनको बुलाओ खांड लेकर जी आए वीता लेकर आए तुहبة में नया कपड़ा तयार कर दाङरा है कि चंद सासे बची हैं चार दिन बच्चे हैं नया सूट क्या तयार कर रहा है कहा भगवा रंग का एक कपड़ा जो चार दिन बाद जब मेरी संसार से विदाई है और सब्ध क्या स्थेवाल किया मेरा शब नहीं जब मेरी डोली उठेगी उस शब को यानि मैं दुलंग के हो यानि पाकिस्तार उसमें शामिद हो इस चेत्ला देखिए अभी भी आधे से अधिक शरीर साथ छोड़ चुका है अंतिम सासे हैं अंतिम घंटे हैं अंतिम दिन हैं बगर कलपना ये कि वो अखंड भारत जिसको तुमने काट के बाट के लहू लोहान कर दिया उस भारत का एका खंड चित्र बनाकर इस गेर्वी वस्तर को मेरे शब पर ठक दिया जाए और जब वो आया नाप लेने के लिए तो कहा देख मैंने परसो पवार से कहा था और आज तुस्रे कह रहा हूं तू पहला व्यक्ति है जो मेरे गले का नाप ले रहा है और मैं कह रहा हूं कि ल हाथ नहीं लगा पाएं इस गर्दन को ये तेरा सौभा के हैं कि मैं उसको देखके गर्दन जुका देता हूँ तुझे देखके कहता हूँ कि हाँ मेरे शव वस्त का नाप ले ले चौबीस तारीख अरा गई वो चला गया वो ही शव अंतता उनको उड़ाया गया था जब 26 तारीख के बाद 26 को शनिवार था 27 को उनकी शव यात्रा निकाली गई जो 7 किलोमीटर लंबी थी और लगभग 10 लाख लोगों ने उनको अंतिम विदाई दी 10 लाख 10 मजे सुबह वो शव यात्रा शुरू हुई 27 फरवरी 1966 एक खटा अंतिम 24 तारीख के बाद वो बिल्कुल अचेत हो गए कहा मुझे बाहर एक बार पिठा दो घर से बाहर दादर में जो सावर कर सदन है वहाँ से खड़े होके सावने का द्रश एक बार देखना चाहता हूँ द्रश सोचिए क्या है मन में अभी भी क्या हच्चा चल रही है एक निरंतर प्रतिद्वंद एक निरंतर अन्यमनस इस्थिती में उवापो कि तिर्चार मन में अभी भी हैं जबके जीवन के केवल ठाई दिन बचे हैं उन्होंने वील चेयर जैसे एक लाके बाहर रखी बाहर आके बैठे तो एक माँ दो बच्चों के दो हाथ पकड़कर उन्हें पार्शाला ले जा रही थी अपने नीची सचे बालराओ सावरकर को बुलाया और कहा बालराओ देखो माँ दो बच्चों को लेके पार्शाला जा रही है तेरे मन में क्या विचार आ रहा है उनको देख के चल्दी बता मेरे पास समय नहीं है ये घटना उस दिन स्वैम जब मेरे निवास पर गुरुगराम कुरुगाओं में आकर सुनाई तब में लिख रहा हो और इसलिए ये वखटना है सुना रहा हो कि इन में से एक भी घटना इस से पूर किसी पत्र पत्र का समाचार पत्र कहीं भी ना कही गई ना लिखी ना सुनी गई ना सुनाई गई और मैं आपको पच्चीस तारिख पर ले आया सुबह उनको बिठा दिया गया बिलकुल आधे जीवित आधे से अधिक जिनकार आधे थी भी कम जीवित सासे बची है बस अभी लेकिन एक दिन शेश कहा बताना क्या लग रहा है उसना का यही के हर मां को अपने बच्चों को पार्चाला भेज़नी चाहिए ग्यान की रद्धी उसको बराठी में एक बड़ी मीठी सी काली दी और का चुप तू नहीं समझेगा इस भारत का अब सुन लें अन्तिम दिन उसके बाद मूँसे शब्द नहीं निकले एक खटना बीच में रह गई किस तारीक की गुजरात की एक लड़की छे वर्ष की सुभा ही उठकर उस दिन शिवरात्री थी 23 फरवरी 1966 को शिवरात्री थी सुभा उठी और उसने कहा रापको शिव मेरे पास आये थे और मैंने कहा उसने उससे पूचा कि तुम उपवास क्यों रखती हो शिवरात्री के दिन मैंने कहा इस दिये कि आपने विश्का पान किया था जब अमरित मंधन हुआ था तो देवताओं और असुर में लड़ाई हुई थी और वो अमरित बचाने के लिए आपने वो विश्का पान किया था तभी आपको नील कंट खाहा जाता है और मुझे जब मैंने ये बताया सुपन ने ये बताया शिव को उत्तर दिया तो उन्होंने कहा कि मूर्ख मेरे लिए उखवास रखती है क्योंकि मैंने विश्कान किया था ये उत्तर सुने ये 23 तारीक का है क्योंकि उसके पिता उसको लेके ढूंटते हुए उस व्यक्ति को दादर पहुंचे और घरवालों ने कहा कि अब उनको कोई नहीं मिल सकता आप दिन तीन दिन जेश है कहा नहीं मुझे शिव ने कहा है कि तु मेरे विष्पाल पर इतनी हैरत में है इतनी प्रशंसा प्रस्टोती कर रही है तु जा और जाके देख तेरे भारत में एक शिव का रूप और भी है एक शिव का पुर्णः जन्व और भी है और वो 83 वर्षों से निरंतर अपमान का घूंट पी रहा है कल पिना तो करें शिफ से तुल्डा करना सावरकर का जा उनके दर्शन कर गया और उसको अंदर ले जाया गया उसने सावरकर के चरण सपर्श किये उनके पुत्र विश्वास सावरकर ने घटना बताई के शिफ ने खुद कहा है कि जा अभी बंबई के दादर के सावरकर निवास में एक व्यक्ती जीवित है मात्र जीवित है नाम को जीवित है पर जीवित है और जो पिछले 83 वर्शों से निरंतर गरल पांग कर रहा है विश्वांग जी रहा है किसके लिए भारत मा की मुप्ती किती और अब 25 तारीक की अब जब उन्होंने कहा बालराओने के हर मा को चाहिए कि अपने दोनों बेटों को पार्टशाला बेजें तो का चुप अगर यह अब यह सुन लें जो अंतिम बचन है और आज वो कितने खरे उतर रहे हैं कहा हर मां हर हिंदु मां हर हिंदु मां प्राता काल अपने दो पर आकर दोनों बच्चे दो विपरी दिशाओं में जाएं एक लड़का गेरुए बस्त्र पहने चाणक की जैसी चोटी रखे सस्प्रित के श्लोग पढ़ता हुआ शाहिद चाणक की नीती से चेले शेवेन बाले क्यम मौक्तिकम ना गजे गजे साधवो ना ही जर्वत्रा चंदरन ना बने बने इस तरह के वीर रस के भरे वे गीत गाता हुआ गुरकुल की तरफ जाए दूसरा बेटा एंसी सी की ड्रेस कसे हुए बूट पहने छटपट करता हुआ परेड करता कोई मार्चिंग सांगाता हुआ केंटरमेट की तरफ जाए और वहां एंसी सी की ट्रेनिंग करें राइफल की ट्रेनिंग ले वो वेदों का ग्यान ले और बड़े होकर ये लड़का चाले के बने ये लड़का चंदगुप्त बने जब तक हर हिंदू परिवार के दो ऐसे वीद नहीं जन्मे के बारत सुरक्षित नहीं है और इस उधारल के लिए उन्होंने एक ही नाम लिया था इसराइल जो दिल्वी से भी छोटा है असी लाग का मगर जिसने चौदा देशों को जो चारों तरफ से हैं और वो गल्व के मुस्लिम देश हैं उनका नाक में दम कर रखा यह अंतिम शब्द 24 तारीक की साइंकाल कहे हुए कि हर हिंदू परिवार से मा दो बच्चों को लेकर निकले एक जो गुर्गुल की तरफ ग्यान की खोज में जाए शास्त्रों का पाप करे दूसरा जो शक्ति की खोज में जाए और भारतिया आर्मी से भारतिया से ज सब सुराइं जितने बेठे हैं न नेताओं से चल रहा है ना लेखों से अपने आपको ना कवियों से ना डॉक्टरों से ना इंजिनियर से अगर चल रहा है तो तीम लोगों से चल रहा है एक मई जून में गिहू काटता हुआ पसीना बहाता हुआ किसान जो हल पहल लेके हमको भोज़र की बेवस्ता कर रहा है किसानों से चल रहा है तूसरा जो बीस एकीस हजार फीट पर नाथूला की चड़ाई पर कले में दूर्बीन लटकाए अपनी नव वाहता पत्नी और बच्चों को छोड़के चाइना और पाकिस्तान के बार्डर पर दूर्बीन लगाए रात रात पर पड़ी आखें अंता किये हुए परिवार को भूले हुए मा को भूले हुए पिता को भूले हुए पत्ती को भूले हुए बच्चे को भूले हुए केवल भारतमा की सिमाओं के लिए डटा हुआ है और रोज एकाथ शब का समाचार हमेश आपको मिल जाता है हम उसका जवाब भरबूर बे रहे हैं इसमें कोई शक नहीं लेकिन उस पर क्या बीचती है और तीसरा दीवानों से यानि ये राश चल रहा है तो किन लोगों से चल रहा है किसानों से जवानों से और दीवानों से और उन दीवानों में ये हैं जो पूर्नेश भाई ने इतने नाम गिनाए थी सर्फरोशी की तमना गाते हुए 19, 20, 21, 22 साल के लोग जो चल दी ये च्छाती फुला के गाते हुए और फासी का फंदा चुबा, जोर सिका, इंकलाब, जिन्दाबाद और पंच्चतर दो में विलीन हो गई इन तीन लोगों से ये राश चल रहा है अन्यता बाकी तो साथ तमाशा है ये मेरी निजीब रश्रिकोड है कि अगर इस देश में पूजी जाने चाहिए पूजे जाने चाहिए और ताप्ती का पानी नहीं ताप्ती के आपके सूरत में हर वर्ष रक्षा बंदन पर आप लोगों ने दर्शन किये या नहीं हर वर्ष रक्षा बंदन पर क्या होता है कर्ण आता है ताप्ति के पास राखी बंदने ताप्ति प्वारे शहर की जो ताप्ति है ये कर्ण की बेहन है सूर्य की पुत्री है तप रही है आजकल और इसलिए उसका नाब ताप्ति है कभी देखा है उस कर्ण को जो महावारत का सबसे सुनैरा पात्र है दान वीर कर्ण तीन जल जो जीवन में ने जैसे बताए ना तीन वर्ग राश को चला रहे हैं तीन जल हैं जो इस हमारे जीवन को चला जा रही है एक उस लोहो उस सिपाही का लोहो जिसके च्छाती पर गोली रखती है और कहता है बापू से कह देना कि एक भी गोली पीड़ पे नहीं कही है अगर हो तो मेरी लाश को कुते के आगे फेग दे जितनी गोली आखाई हैं ये च्छाती पे खाई हैं ये मैडिल्स हैं ये ट्राफिज हैं मेरी उस सिपाही का गिरा हुआ लहू उस पत्ती का बहाय हुए विद्वा के आसू और किसान का गिराया हुआ पसीना ये तीनों को मिला के आप जो जल बनता है जो तरल वस्तु बनती है उसे राश्ट्रियता कहते है और ये राश्ट्रियता हमारे नायक वीर बिना एक डामोदर सावरकर में नक्षिक परेपूल थी उसके ये जीवन के प्रसंगा आप याद रखे इसलिए जब पहली बार उस पर एक आर्टिकल छपा लंदन के अख़वार में तो उन्होंने सावरकर की स्पेलिंग लिखी बहुत चोटा सा चुटकुला है जिसको टेलपीस कहते हैं उन्होंने स्पेलिंग जब अधरलाल धीगरा ने का माधरलाल धीगरा ने कहा यह कर्जनवाई ली ने का माधरलाल भीग्रा ने लेकिन इसके पीछे जो प्रेड़ना है वो एक व्यक्ति की है और उसका नाम है विनाएक दामुदर सावरकर्ण का गुरू जो है उसने वेजा था इंको और उसने स्पेलिंग क्या लिखी एस एडबलू ए आर के ए आर सावरकर्ण ने वो लेक पड़ा शाम जी कृष्म अर्मा ने लेक पड़ा लंडन टाइम्स इंठाव मैंचेस्टर कार्जियन लंडन टाइम्स डाउन मिरर न्यूज अन व्यूज बाद में सब ने वो लेक छापा एक पक्ती है बस और यह अंतिम पक्ती है इस पूरे यज म में मेरी और से अंतिमा होती जब शाम जी कृष्म अर्मा ने लिखा कि यस दे इंस्पिरेशन बहाइंड दी असेसिनेशन अफ कर्जन वाईली वस नोबडी ऐस बड़ाइब गनायक दामुदर सावरकर और यह स्पेल सावरकर एस से डबलू ए आर के ए आर उन्होंने का आपने कहा है वो भी बहुत अच्छा है लेकिन सावरकर की स्पेलिंग गलत हो गई है और उसके एडिटर ने जो समाने में था मैकडिनल हैरल्ड जहां ते मुझे आद आ रहा है जो समय वहां का लंड़न टाम्स के अडिटर था उसने कहा कि नो इस पेलिंग इस करेक्ट उत तर सुन लें अंतिम और अंतिम वा कि मेरा भी अनलेस इस मैन कार्ड सावरकर अनलेस यू स्पेल एस एडब्लू ए आर उसकी स्पेलिंग हो नहीं सकती भी कांट इमेजिन अप दी परस्नालिटी अप सावरकर विदाउट दावर्ड वार इंटो इट डब्लू ए आर याट जब तक युद्ध का परियाए बिनाइक दावुदर सावरकर को नहीं कहेंगे तब तक उसके नाम का उच्चारण और उच्बोधन ठीक नहीं होगा ये थी वो इमेज सावरकर की जो विदेशियों के मन में सावरकर के लिए थी यही छोटी सी घटनाए है विशेश कर वो खटा बताने वाली थी जो अंतिम 26 दिनों में पहली फरवरी 1966 से 26 फरवरी 1966 तक अंतिम साड़े छे वजे मैंने अपनी पंक्ती में लिखा है पुस्तक में साड़े छे बजे से पहले आरसस ने खड़े होकर जेल में खड़े होकर उस दिन भोजन नहीं लिया जब शवयात्र निकल रही थी और अंतिम पंक्ती मैंने जो अपनी एक हिंदी की पुस्तक में है जो यहां है और उपलब्त भी है उसमें लिखा ये पहला दिन था जब दो सूरियस साथ साथ हो रहे थी एक भारतिये स्वाधीनता का सूरियस डैट इस वीड सावरकर और एक वो सावरकर जो सूरिय जो सचमच उस दिन अस्त हो रहा था और सावरकर करकर की शव्यात्रा की सबसे विशेष्टा ये थी कि उन्होंने कहा कि जिस दिन मेरी शव्यात्रा निकले ना कोई जंडरा जुके ना कोई स्कूल बंद हो ना कोई फैक्टरी बंद हो ना कोई कारखाना बंद हो ना शे विद्दुत सब्दा ग्रह में ले जाए जाए और वो किसी गंगा में प्रवाहिद कर दी जाए जो आपको उचित लगी मैंने अंतिम पतिये दिखी है कि सावरकर का ये अंतिम विचार के मेरा शमचान घर में ले जाकर वेदिक संसकार के साथ ताह संसकार नहो मुझे विद्दुत सब्दा ग्रह में ले जाकर पांच मिनट में अंतिम ये संसकार कर दिया जाए इसके पीछे कारण था कारण ये था कि सावरकर के शब को अगर लकडियों के उपर रखा जाता तो उस लोहो पिंजर को पिखान को सकता था लकडियों पर रखते हैं तो वो चलते ही नहीं लोहे का शरीर था लोहे की इच्छा थी लोहो पिंजर था इसलिए अच्छा किया कि सावचकर को इलेक्टरिक क्रिमेटोरियो में ले गए जहां उनकी राख वापस आ गई, समर्पित कर दे गई ये कुछ यादें, कुछ विस्परतिया, कुछ घटनाएं, कुछ प्रसंग छोड़ गई जो हम लोग सुनें, लोगों को सुनवाएं, अधिकाश मेरी फुस्तकोवे मिलेगी और आपको जितना कुछ याद रहें, इनमें से ये लोगों को सुनाएं, कि एक ऐसा भी व्यक्ति था जिसका अंते मिच्छा भी यही थी, कि हर काम वेग्यानिक ठंक से हो और मुझे उस मशीन पर रखा जाए, उस अगरी की आग की भटी पर रखा जाए, जो मेरे शरीर को जुलसा सके, पिखला सके बहुत धन्यवाद आपके थेर्य का, आपके सहियों का, आपकी सहन शीलता का अन्यथा मैं सबच पा रहा हूँ, कि मनी मना आप कहेंगे, कि बो ठे, छोड़ेगा भी या जान खाएगा, कितनी लेगा लेकिन छोड़ूंगा नहीं, सावरकर ने हमें नहीं छोड़ा, बारा वर्ष से ये रोग डाला था संतर वर्ष से ये कैंसर पाल रहा हूँ, सावरकर का, छोड़ूंगा तुम लोगों को भी नहीं हर बार आँञा, इस से अधिक प्रसंग सुनाँगा, छेल सको तो छेल लेकिन ये याद रखना, कि ये जो सावरकराइटिस नाम की बीमारी हैना, जो आत्मा को लगती है elephantitis, tansylitis एक savergaritis बीमारी है यह आत्मा को लगती है इससे मौत होती नहीं और आई उपड़ आती है और्जा आ जाती है आप savergar जैसे वेक्ति हैं कोई पालेंगे यहाँ यहाँ भगत सिंग बहेगा यहाँ शेफ माकुल्ला बहेगा यहाँ मौमिन बहेगा यहाँ और बहेगे यह अगर आपके शरीर में है मच्छर आके एक बिनिट में नीचे टपक पड़ेगा यहाँ भगत सिंगा खून है इसके शिराओं में वही छोड़ दो दुनिया लाओ लगाके तो देखिए इन पागलों से, इन दीवानों से, इन सरफिलों से, इन मस्क्रानों से आपकी आयू पर जाएगी, उर्जा पर जाएगी, छाशक्ती पर जाएगी, छेत्ना पर जाएगी और देश प्रेम पर जाएगा जैहिन बायो बेरो, डॉक्टर फरिंद्र श्रीवास्ताव जी के लिए स्टेंडिंग ओवेशन जोड़दार तालियों से उनका सन्मान कीजिए पुला पारत माता के पारत माता के अवे दस वगा मांच मेंचे जर देश बक्ती ना एकात बेगित थाई जैए पछे आपने आपार दसन तरब जैए मुझी सियन मित्रों ने देश बक्ती ना एकात बेगित तैंक यू अटलो बुदू सुन्दर सांवड़िया पछे आप मौकों मड़े हो शे तो फरीज एक बाद Sesame also अगर चाती चीर की तो ये ही बाद है और जैसे हम चार साल की जो बहुत अच्छा काल हमारा भीता है भारत के लिए सौन अक्षरों में लिखा जाए ऐसा कुछ तुन काल भीता है तो उसके लिए सिर्फ और सिर्फ ये हमारे मानने अब रधान मंत्री जी जवाबदार कह सकते हैं तो उनका एक नारा है उनका एक जीवन मंत्र है वो मैं आपको कहना चाता हूँ शायद आप सब मुझसे उसमें सहमत होगे कि ना तन चाहिए ना मुझे धन चाहिए और जब तक जिंदा हूँ तब तक इस मात्र भूमी के लिए और जब भी मरू तो तिरंगा कफन चाहिए जब भी मरूं तो तीरंगा कफन चाहिए जब दोसों उनकी जो सोच है हमारा भारत का विकास करने की तो ये सोच कहां से आई? वो हमारे पुरानों से आई, हमारे पिछले वर्सों से आई और क्या बात कहते हैं सुनते हैं बहुत ही प्यारा ये नग्मा है और हमारे सब क्या सपना है हमारे सब की सोच है सुनते हैं जह दाल दाल पर सोने की जिरिया करती है बसेरा वो भारत देशी मेरा वो भारत देशी मेरा जह दाल दाल पर सोने की जिरिया करती है बसेरा वो भारत देशी मेरा वो भारत देशी मेरा जह सत्य अहिंसा और सरपका पक पक लगता देरा वो भारत देशी मेरा वो भारत देशी मेरा जहां डाल डाल पर सोने की चिडिया करती है बसेरा वो भारस देश है मेरा ये धरती वो जहार शीमुनी चपते प्रभुनाम की माला हारी ओ, हरी ओ, हरी ओ, हरी ओ, हरी ओ जहां हर बाल एक इत्मोहन है और राधा एक एक बाला जहां सूरज सबसे पहले आक डाले अपना तेरा वो भारस देश है मेरा जहां डाल डाल पर सोने की चिडिया करती है बसेरा वो भारस देश है मेरा वो भारस देश है मेरा जहां आसमान से पाते करते मंदिर और शिवाले किसी नगर में किसी दार पर कोई न ताला डाले जोई न चाला डाले और पेम कि बंसी यहां बजाता आए शाम सवेरा वो भारस देश है मेरा वो भारस देश है मेरा जहां सत्य अहिंसा और धरम का पक पक लगता तेरा वो भारस देश है मेरा जह भारती के शिर्म ले राओ जय भारती जय भारती जय भारती जय भारती जय भारती Thank You Thank You इक भास दोर जात आले होनी चाहिए बले जीतने लोग हैं और कितने किती एक सांगी पर्मिशन है लास्त स्वांग अब ना बुलने में एक लेंग एक मुगड़ा एक मुगड़ा ले लेते हैं यह सब को वानिक है सभी देशों के लिए खुसूल लेते हैं आप लेते हैं यह सब क्या है तुम भी दर हो तुम भी दर हो तुम भी दर हो हम मिज़ुके बोले अपको यारा अपना जमाने सबते क्यारा तुम भी दर हो हम मिज़ुके बोले अपना जमाने सबते क्यारा जमाने घ़्र मिधारा अगम भी दर भी दर हो कर दो कर दो डो 파 2 लोड़ चार्वे करन हैं हंकी के अनकि अब्र रहेो तेल है नी अनिशा मेरी भुगते है भूमे है चोश है यारजहह मेरे ने क्के ना हृ दे क्श़ दो खीशामे है भुगते है चोश है जुक्टा है यरजहमे है ने क्श़ आउप Hamilton मिशिकोह की शामिव है तैंदेड रखे दो भी लगो और देड़ें से अंदेड आप को हो, हो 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 आपको हो संब्सक्राइए एक विद्रो माते जोड़ार दारियो अने अबार दर्शन माटे हूँ अशुर भाई गोईल ने विनंदी करोजू आदाने वड़ा भिदान सी नललबाय मोधिसायम ना निक्रुत्वमा भार्गे जंदा पाड़ी नी केंडर सरकार ना सुशासना चावलाई इमी त्यावजी आधना गारेक्रमा केंड्रिय मंत्री तरीके देशना नानक टा गामों मा जैने स्वयम लोकों ने रुपरु मननना अने सतत अपने जाकू प्रेजंटेशन जो जाते बेसी ने तैयार कनना अपना सवना लोक लाड़ी ना आधने इसनी मन्सुपय मान्ड़ा जी कारेकरताओत अप्रिय आधने ये पर्मार्शाय माने मेर श्रीमती हस्मिता बेन शिरोया बाजा तुरत मानगना अत्यक्ष्री निदिन बजिया वड़ा शांचा श्रीमती धर्शना बेन जर्दोश अने खास करिने दिली विष्णु विद्यालाई ना प्रोफेसर अने वीर सावर करची ना जीवन ना देन पा सबाना दारा सभिया स्री भूड़ेश भैक मोदी तमा मंचस्त मानू बाओ आप साउचनो रदैती आबार मानूचू अस्टू बारत मादा की जर्टू अने चलने जो अपने पर्मीशने तो आपने राष्ट्रकीत गाईने शुटा बढ़िये अपनी प्रणाली प्रमाने प्लीज राष्ट्रकीत बाटे अबरी बड़ी बद्दा बुद्बदाने चेका आपर जाज हो त्या उपारे जो प्लीज बद्दाने विने तीछे आपने राष्ट्रकीत साथे काईश हूँ जरगर्मन दिनायक जय है भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंग कुषिरात मरापा राविड उस्तल बंका बिंद हिमाजय यमुना बंका उंचल जल दिकरंगा तब शुब नामे जागे तब शुब आशिश भागे गावे तब जय गाता जरगर्मन अंगल दायक जय है भारत भाग्य विधाता जय है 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 बढ़र्धमना अस्वात करता हुन हो नच्शात तो में में खुब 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 अबर्माते एक आप्सोना खुब खुब आप्सोना खुब अबर्माते। थैंक वह टुब सूमच्द रिग्यां न 순간लि थांसीय।